हेलो दोस्तों, welcome to only I A S. Economy के करंट अफेयर्स को आगे बढ़ाते हैं एंड आज हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे सर्विस सेक्टर के इन इंडिया से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ पिछले सालों में न्यूज़ में रही है। ठीक है, तो फर्स्ट आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को हमारे प्रारंभ बैच के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। ये बैच हमने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए बनाया है एंड इसके अंदर हम ये इंश्योर करेंगे कि आपकी प्रिपरेशन पूरे बेसिक लेवल से स्टार्ट होके पूरे एडवांस लेवल तक हो, जिसके अंदर प्रीलिम्स का भी, मेंस का भी, एज वेल एज इंटरव्यू का कंपोनेंट भी इंक्लूड किया गया है। इसको कवर करने के लिए डिफरेंट वीडियो लेक्चर्स बेसिक से स्टार्ट करते हुए एन सी ई आर टी से to the advance topic in pre and mains perspective discuss किए जाएंगे। एट the same time आपको सी सेट एंड जो करंट अफेयर्स हैं उनके ऊपर भी एडुकेट फोकस किया जाएगा। एट the same time आपकी प्रिपरेशन को चेक करने के लिए हमने यहाँ पे टेस्ट सीरीज का कंपोनेंट भी इंक्लूड किया गया है, जिसके अंदर G S, C SET as well as mains के टॉपिक्स जो भी होंगे उनके ऊपर with answer writing and evaluation discuss करी जाएगी। साथ ही साथ आप स्टडी मटेरियल को भी एक्सेस कर सकते हो थ्रू, ताकि अपनी प्रिपरेशन जो अच्छे वे में कर पाओ। तो आप प्रारंभ को as a one stop solution consider कर सकते हो, जहां पर आपका होलिस्टिक प्रिपरेशन होगा from prelims to mains and then to interview. चीज़ जो हम डिस्कस करेंगे that is regarding B I S. B I S क्या होता है? That is Bureau of Industry Indian Standards. ठीक है, जब हम लास्ट टॉपिक डिस्कस कर रहे थे वहाँ पर भी बी I S का थोड़ा जिक्र हुआ था। आज थोड़ा और डिटेल में इसको जानने की कोशिश करेंगे। देखो, जब हमने पढ़ा था वन नेशन वन स्टैंडर्ड के बारे में, याद है ना कि हम स्टैंडर्डाइजेशन की बात कर रहे थे कि किस तरह से जब डिफरेंट मानो कि एक प्रोडक्ट के जो भी एलिमेंट्स हैं उनमें स्टैंडर्डाइजेशन होगा थ्रू वेरियस स्टेट्स में भी, जैसे one nation one ration card हमने भी पढ़ा था। तो अकॉर्डिंगली सिमिलर वे में जब स्टैंडर्डाइजेशन होता है तो काफ़ी अच्छी सिनर्जीज आती हैं, चीज़ों ट्रेड वगैरह में काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर पड़ी थी। तो बी I S क्या करता है? देखो, बी I S जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है वो न्यूज़ में था क्योंकि उसके recently seventy five years complete हो गए थे, तो इसलिए इसके रिगार्डिंग थोड़ा और डिटेल में जानना ज़रूरी हो जाता है। अगर बात करें बी I S बना कैसे था, वो एस्टेब्लिश हुआ था अंडर एक्ट। एक्ट का नाम क्या है? बी I S act दो हज़ार सोलह। तो बेसिकली ये क्या हुआ, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी हो गई, राइट। उसके साथ ही ये हमारे पूरे you know as a country में स्टैंडर्डाइजेशन के लिए ये नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है कंट्री की। तो जो भी इसके रिगार्डिंग काम करना होता है, चाहे वो सर्टिफिकेशन हो या फिर ये चेक करना कि जो पर्टिकुलर हमने गुड बनाई है, ठीक है ना, जैसे गुड्स होती हैं जो, वो पर्टिकुलर चीज़ें जो बनाई गई हैं वो एडिक्वेट क्वालिटी की हैं या नहीं है, या फिर कुछ हेल्थ हैजार्ड तो नहीं है, या फिर किस तरह से हम ट्रेड में उस चीज़ को हेल्प कर सकते हैं। जैसे ट्रेड की जब हम बात करते हैं तो एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, ठीक है ना, इन सब में स्टैंडर्डाइजेशन आती है तो कहीं ना कहीं उसको बेनिफिट होता है। तो यही सारी चीज़ें बी I S के द्वारा करी जा सकती हैं। तो हमने समझ लिया कि क्या करता है एंड अकॉर्डिंगली अगर आप देखना चाहो तो इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिल जाएंगे न्यू दिल्ली के अंदर।
बात करें अगर हम बी I S act के बारे में तो क्या है, देखो इसके अंदर इसके अंदर भी वही कि आपस में कन्फॉर्मिटी बनाने की बात करी जा रही है। साथ ही साथ प्रीशियस मेटल्स की जो हॉल मार्किंग है, हॉल मार्क के बारे में सुना होगा ना आपने कि जैसे आ, सोने पे हॉल मार्क होता है या फिर और जो प्रोडक्ट्स पे, तो इन प्रीशियस मेटल्स की हॉल मार्किंग मैंडेटरी कर दी गई है बी I S act के द्वारा। साथ ही साथ जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो एक अथॉरिटी को अपॉइंट कर सकती है, किस चीज़ के लिए, ताकि इंश्योर किया जा पाए जो क्वालिटी हमने प्रॉमिस की गई है, ठीक है ना, तो क्या वो प्रोडक्ट और सर्विसेज जो हैं उन क्वालिटी के ऊपर सही ढंग से उतर रहे हैं, नहीं उतर रहे। कहीं ऐसा तो नहीं कि क्वालिटी बोला कुछ और गया है बट इन the end जो स्टैंडर्ड फॉलो किया जा रहा है वो कुछ और हो, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ों के रिगार्डिंग भी सेंट्रल गवर्नमेंट एक अथॉरिटी को अकॉर्डिंगली अपॉइंट भी कर सकती है under this particular act, right. कुछ नए एरियाज़ को आइडेंटिफाई किया गया है स्टैंडर्डाइजेशन के अंदर, वो क्या है, जैसे e mobility, alternate fuels, medical devices, right. Covid के टाइम पे मेडिकल डिवाइसेस देखो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुकी हैं। स्मार्ट सिटीज़, डिजिटल टेक्नोलॉजीज, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया या जो भी और आप डिजिटल टेक्नोलॉजीज सोच सकते हो, रिन्यूएबल एनर्जी भी इसके साथ ही इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। उसके साथ ही अगर बात करूँ तो डिफरेंट डिफरेंट हॉल मार्किंग में ना आ, कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं जिनको आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। जैसे अगर मैं बात करूँ एग मार्क की, देखो एग मार्क क्या होता है। एग मार्क ना दरअसल में एक सर्टिफिकेशन मार्क है। किसके लिए सर्टिफिकेशन मार्क है? ये है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के कॉरस्पॉन्डिंग, ठीक है, ताकि ये इंश्योर किया जा पाए जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो एक पर्टिकुलर ग्रेड की है या नहीं है, ठीक है ना, पता तो लगे कि एग्जैक्टली एग्रीकल्चर प्रोड्यूस किस पर्टिकुलर कैटेगरी में आती है। उसी तरह से क्या है I S I, ठीक है ना, I S I क्या है, ये स्टैंडर्ड्स कंप्लायंस मार्क है जो कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के ऊपर फोकस करता है, ठीक है। उसी तरह से बी I S hallmark क्या है, ये हॉलमार्क सिस्टम है, जैसे फॉर एग्जांपल गोल्ड के लिए कह लो, सिल्वर के लिए कह लो, ताकि ये सर्टिफाई किया जा पाए कि क्या ये जो गोल्ड एंड सिल्वर है, क्या ये प्योरिटी है इसमें मेटल की या नहीं है, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा आपको पता है कि गोल्ड एंड सिल्वर या और भी जो प्रीशियस मेटल्स होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है कि ये चीज़ें सही है या नहीं है, तो उनकी प्योरिटी को इंश्योर करने के लिए बी I S hallmark वहाँ पे हो जाता है, राइट। उसी तरह से अगर मैं बात करूँ बी डबल ई के बारे में, तो बी डबल ई क्या है, ये है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। इसके अंदर क्या हो रहा है, देखिए इसको अंदर ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, आपने जैसे अभी कभी आप अपना अपना आप ए सी देखना या कोई फ्रिज देखना, ठीक है ना, वहाँ पे आपको वो स्टार वाला लेबल मिल देगा, याद है कि अच्छा ये थ्री स्टार है ए सी है, ये फोर स्टार ए सी है, ये फाइव स्टार ए सी है, पढ़ा है वो चीज़ें? हाँ बिल्कुल पढ़ा होगा डेफिनेटली। तो ये स्टार रेटिंग्स ना डिफरेंट डिफरेंट अप्लायंसेस को दी जाती हैं in form of labels. ठीक है, अब फाइव में से अकॉर्डिंगली दी जाती हैं एंड अकॉर्डिंगली देखा जाता है कि जिस पर्टिकुलर रेटिंग जितनी ज़्यादा हाई होती है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर फाइव स्टार रेटिंग है, इसका मतलब उस पर्टिकुलर अप्लायंस की जो एनर्जी कंजम्पशन है वो कम है, ठीक है ना। तो इस लेबल के थ्रू, ये जो बी डबल ई के कॉरस्पॉन्डिंग लेबल आता है, इसके थ्रू ये इंश्योर किया जा सकता है कि क्या जो पर्टिकुलर अप्लायंस है वो कितनी ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट है, राइट। तो ये सारी चीज़ें होगी कि Agmark, I S I, B I S क्या है, बी डबल ई क्या है एंड बाकी रेटिंग्स क्या है। तो आप समझ गए होंगे कि बी I S के बारे में हमने क्या क्या पढ़ना था एंड अकॉर्डिंगली जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो हमने सारी समझ ली, ठीक है। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं कुछ फाइनेंशियल एंड सिक्योरिटी मार्केट के रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में। थोड़ा थोड़ा इनके साथ ही ना इनके स्टैटिक पोर्शन पे भी नज़र मारते चलेंगे ताकि साथ ही साथ आपकी रिवीजन भी हो जाए, अगर कुछ ऐसा भूला हुआ होगा तो वापस में याद भी आ जाएगा, राइट है। ठीक है, पहला टॉपिक है P I D F. P I D F का मीनिंग क्या है? पी I D F है payment infrastructure development fund. I repeat, payments infrastructure development fund. तो यानी कि पेमेंट के रिगार्डिंग जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ना उसको डेवलप करने की बात करी गई है। क्यों? ताकि डिजिटल पेमेंट्स को बूस्ट मिले। अब डिजिटल पेमेंट्स को बूस्ट मिलेगा, कहीं ना कहीं ये फाइनेंशियल इंक्लूजन में हेल्प करेगा, लोगों तक और जो सर्विसेज हैं वो पहुंच पाएंगी, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है ध्यान रखने की कि कहाँ पे फोकस है, तो इसका फोकस है tier three to tier six centres and north eastern states में, ठीक है। तो यहाँ पे ना यू पी एस सी आपको कंफ्यूज कर सकता है, एग्जाम में मान लो स्टेटमेंट दे दिया कि इसका focus tier one and tier two पे है, तो नहीं, आप बोलोगे कि ऐसा नहीं है, इसका फोकस कहाँ है, tier three and tier six centres पे। एक्चुअल में देखो होता क्या है कि टीयर वन या टीयर टू सिटीज़ या इन सेंटर्स में तो ऑलरेडी देखो पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे से पहुंच गया है, राइट। बड़े बड़े शहरों की बात कर लो, वहाँ पे तो ऑलरेडी पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है, बट जो टीयर थ्री से टीयर सिक्स सेंटर्स हो गए या फिर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, अभी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा काम करना ज़रूरी है in terms of payment infrastructure. और ये फंड उसी लिए बनाया गया है ताकि जैसे पी ओ एस मशीन्स देखी होंगी ना आपने, पॉइंट ऑफ सेल मशीन्स, उनको डिप्लॉय किया जा पाए, उनको एंड मर्चेंट तक लेके जा पाए, ताकि अकॉर्डिंगली फिर एक्वायरर्स वो इससे इनकरेज हों एंड अकॉर्डिंगली कुछ वहाँ पे फाइनल कंज्यूमर को हेल्प मिल पाए। तो दोनों फिजिकल भी और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे बनाने की बात करी गई है। इंपॉर्टेंट चीज़ और देखो, ये फंड है कितना, देखो फंड ना पाँच सौ करोड़ का बनाने का बात करी गई है, ठीक है। अब इस पाँच सौ करोड़ में से क्या होगा, जो ढाई सौ करोड़ है वो तो दिया जा रहा है आर बी आई के द्वारा, ओके। और जो बाकी का ढाई सौ करोड़ है वो क्या है, वो देखो वो देंगे जो वो वाले बैंक जो कार्ड इशू करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आई सी आई सी आई अपने कार्ड्स इशू कर रही है, ठीक है ना, या फिर कार्ड नेटवर्क्स। कार्ड नेटवर्क्स मतलब जैसे आ, ये होते हैं ना वीज़ा, मास्टर कार्ड्स, ये वाले, तो ये कार्ड नेटवर्क्स अकॉर्डिंगली जो ऑपरेट कर रहे हैं ये लोग अपने से इन इन सब का मिला के बेसिकली बाकी का ढाई सौ करोड़ कॉन्ट्रीब्यूशन आएगा। फिर ये फंड में जो पैसा आया उसको लाया जाएगा कहाँ पे, ताकि ये जो बेसिकली इनकरेज किया जा पाए वेरियस वेरियस मर्चेंट्स को कि वो अपने जगह पॉइंट ऑफ सेल लेके आएँ एंड अकॉर्डिंगली वो वापस में डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोशन मिल पाए, ठीक है। तो ये काम है इस पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड का। ध्यान देना है कि कहाँ फोकस है, टीयर थ्री से tier six cities and north eastern states के ऊपर, राइट। आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं। तो कब से ऑपरेशनलाइज हुआ है, दो हज़ार इक्कीस से हुआ है एंड अकॉर्डिंगली इसको और भी आगे एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है। अब साथ ही साथ देखो कौन कौन से डिफरेंट डिवाइसेज हैं जो इसके अंदर कवर किए गए हैं। एक है physical P O S, that is physical point of sale, ठीक है। दूसरा है एम पी ओ एस, वो क्या होता है, मोबाइल पॉइंट ऑफ सेल। उसके बाद आ जाता है G P R S. G P R S क्या है, ये होता है जनरल पैकेट रेडियो सर्विस, ठीक है ना। दरअसल में जी पी आर एस किस में हेल्प करता है, ये जैसे फॉर एग्जांपल आप सोच लो कि डेटा ट्रांसफ़र में हेल्प कर देगा, ठीक है ना, इंटरनेट एक्सेस में हेल्प करता है। तो ये सारी चीज़ें भी इसके अंदर कवर होती हैं। उसके अलावा क्या आ जाता है, उसके अलावा आ गया पी एस टी एन। अब पी एस टी एन क्या है, देखो इसकी फुल फॉर्म होती है पब्लिक स्विच्ड टेलीफोन नेटवर्क, ठीक है ना। तो इसके थ्रू भी, इस नेटवर्क के थ्रू भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया या सर्विसेज हो गया, जो पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन, ठीक है ना, पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन के लिए ज़रूरी हैं, वो यहाँ पे कवर कर दी जाती हैं under P S T N, that is public switched telephone network, right. और आखिरी क्या चीज़ है, Q R code based payment. अब क्यू आर तो आपको पता ही होगा, क्विक रिस्पॉन्स, ठीक है ना, क्विक रिस्पॉन्स कोड जो आपने डिफरेंट जगह जब मान लो शॉपिंग करने गए हो या कहीं और जगह भी आपको क्यू आर कोड स्कैन करना पड़ता है, तो ये सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर कवर करी गई हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, जो फंड है ना वो गवर्न किसके द्वारा किया जा रहा है, एक advisory council, but manage and administrate किसके द्वारा किया जा रहा है, that is Reserve Bank of India के द्वारा ही, ठीक है। तो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं बट इंपॉर्टेंट है। अगर प्री में क्वेश्चन आया तो यू पी एस सी कहीं ना कहीं ना छोटा सा चेंज कर देगा, उससे एक स्टेटमेंट गलत हो सकती है, तो इसलिए ध्यान देना ना अच्छे से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, राइट। अब मैंने आपको जैसे बताया कि दो टाइप के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, एक फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, एक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर। तो अगर बात करें फिजिकल एक्सेप्टेंस डिवाइस की, वहाँ पर सब्सिडी कितनी है, ठीक है ना, maximum maximum cost of device eligible for subsidy. तो डिवाइस की कॉस्ट एलिजिबल फॉर सब्सिडी कितनी है, दस हज़ार इन केस ऑफ फिजिकल। और जब मैं डिजिटल की बात करता हूं तो वहां पे मैक्सिमम कॉस्ट कितनी होनी चाहिए जो, जो सब्सिडी के लिए एप्लीकेबल है, that is rupees three hundred, ठीक है ना। अकॉर्डिंगली फिर बेसिकली डेटा के बेसिस पे फिर अकॉर्डिंगली देखा जाएगा इसके कॉरस्पॉन्डिंग, राइट। तो I hope आपको पी I D F भी अच्छे से समझ आ गया होगा।
आगे चलते हैं एंड डिस्कस कर लेते हैं वॉशिंगटन कंसेंसस के बारे में। अब वॉशिंगटन कंसेंसस देखो, चलो न्यूज़ तो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट वॉशिंगटन कंसेंसस को समझना बहुत ज़रूरी है। देखो अगर ना आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो वॉशिंगटन कंसेंसस समझने में, तो बस इतना समझ लेना कि ये ओपन मार्केट से थोड़ा लिंक करता है, या ओपन मार्केट कह लो, थोड़ा मतलब कैपिटलिज्म की तरफ इंक्लाइंड कह लो। तो जो पॉलिसीज़ आप यहाँ पे पढ़ते हो कि अच्छा ओपन मार्केट में किस टाइप की पॉलिसीज़ होनी चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल कि गवर्नमेंट का ज़्यादा इंटरफेरेंस ना हो, ट्रेड को लिबरलाइज करने की बात हो, प्राइवेटाइजेशन के ऊपर फोकस हो, ठीक है ना। तो इस टाइप की चीज़ें जहाँ पे आपको बात करने की मिलेगी तो वहाँ पे अकॉर्डिंगली आप मान सकते हो कि वो चीज़ें वॉशिंगटन कंसेंसस के साथ लिंक करती हैं। जैसे कि for example free market economic ideas, ये कहाँ पढ़ते हैं? ये बेसिकली थोड़ा ना कहीं ना कहीं कैपिटलिज्म वाली सोच ही तो है ये चीज़। साथ ही साथ ये चीज़ें जैसे for example I M F, World Bank, E U, U S, ये सारे के सारे इसको सपोर्ट करते हैं किस टाइप की चीज़ें होनी चाहिए। और देखो ज़रा, चाहे यूरोपियन यूनियन देख लो, यूनाइटेड स्टेट्स देख लो, I M F, World Bank देख लो, ये कहीं ना कहीं कैसी बातें करते हैं कि मार्केट ओपन होनी चाहिए, फ्री मार्केट इकॉनमी होनी चाहिए, राइट। और साथ ही साथ स्टेट का रोल मिनिमाइज होना चाहिए इकॉनमी के अंदर। और क्या प्रमोट होना चाहिए? मार्केट एजेंडा। किस चीज़ का? Deregulation, privatisation, trade liberalisation. ध्यान दो, जब नाइनटीन नाइंटी वन में इंडिया में क्राइसिस हुआ था ना फॉरेक्स के रिगार्डिंग जो था, तब I am F और वर्ल्ड बैंक आए थे हमारी हेल्प करने, और कहीं ना कहीं उन्होंने क्या किया था, यही तो किया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन के ऊपर फोकस, ठीक है ना। तो यही चीज़ें हैं वॉशिंगटन कंसेंसस से रिलेटेड। अब इसी वजह से, वॉशिंगटन कंसेंसस की वजह से ही वर्ल्ड में कैपिटलिज्म का राइज हुआ, राइट। वर्ल्ड बैंक और I am F तो आपको पता ही है कि इस चीज़ को प्रमोट करते हैं। Free trade, floating exchange rate, ठीक है ना। फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट का मतलब क्या होता है, जैसे कि one dollar is equal to seventy five है, ठीक है ना, सेवेंटी फाइव रुपी। अब कल को one dollar equal to eighty भी हो सकता है या one dollar equal to seventy भी हो सकता है, मतलब इससे कम भी हो सकता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो ये काफ़ी हद तक ना एक फ्लोटिंग चीज़ होगी। पर कई बार ये भी तो हो सकता है कि ये फिक्स ही रख दें कि चाहे कुछ भी हो जाए one dollar equal to seventy five ही रहेगा, तब उसको हम बोल देंगे फिक्स्ड एक्सचेंज रेट। बट यहाँ पे वॉशिंगटन कंसेंसस में क्या प्रमोट किया जाता है, floating exchange rate, right. Basically exchange rate determine कैसे हो रहा है, डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे, कि अकॉर्डिंगली जैसे जैसे you know trading चीज़ें चेंज होती रहेंगी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बढ़ता एंड कम होता रहेगा, मार्केट में डिमांड सप्लाई कम ज़्यादा होती रहेगी, अकॉर्डिंगली एक्सचेंज रेट पे भी फ़र्क पड़ता ही रहेगा, ठीक है। और साथ ही साथ फ्री मार्केट के ऊपर फोकस है, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के ऊपर फोकस है।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी रिगार्डिंग Washington Consensus. कुछ इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स अगर आपने देखने हो तो देख लो, बट मैं फिर से बता दूं कि ये वही सारे प्रिंसिपल्स हैं जो आपको ओपन इकोनॉमी की तरफ दिखेंगे, चाहे मान लो डी रेगुलेशन हो गया, privatisation, liberalisation of F D I हो गया, trade liberalisation, competitive exchange rate, ये वही मैं बता रहा हूँ जो फ्लोटिंग को ना, कि फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट वो वही चीज़ है, interest rate positive, tax reform, right, low government borrowing, ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें वॉशिंगटन कंसेंसस से रिलेटेड है। तो कल को अगर आपको यूपीएससी पूछेगा कि कौन सी इनमें से चीज़ें हैं जो वॉशिंगटन कंसेंसस से रिलेटेड है, तो आप उनको ईजिली टैकल कर लोगे, राइट। आगे चलते हैं एंड डिस्कस कर लेते हैं फॉरेक्स रिजर्व्स के बारे में। ठीक है, अब देखो हुआ क्या था, देखो पहले ना इंडिया का देखो जो फॉरेक्स रिजर्व है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, बट बीच में थोड़ा सा कम भी हुआ था, कुछ मिलियन कम भी हुआ, तो ऊपर नीचे होता रहता है। बट ओवरऑल आप मान के चल सकते हो कि इंडिया का जो फॉरेक्स रिजर्व है ना वो पिछले कुछ सालों में, स्पेशली अगर मैं बात करूँ लगभग पिछले दो सालों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। ठीक है, तो इसीलिए हमें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि फॉरेक्स रिजर्व एग्जैक्टली होते क्या हैं। तो देखो एक्चुअल में ना जब आप याद करो नाइनटीन नाइन्टी वन का टाइम, ठीक है, तो उस टाइम देखो इंडिया में फॉरेक्स का काफ़ी एक मेजर क्राइसिस आ गया था, जब हमारे पास नियरली दो आ, दो वीक्स का ही टाइम बचा हुआ था जो हम अकॉर्डिंगली ना इंपोर्ट कर सकते थे, मतलब दो वीक्स तक का ही हमारे पास फॉरेक्स था कि उतना ही हमारे पास पॉसिबिलिटी थी। पर करंट टाइम्स में कितना है, मतलब एक से डेढ़ साल के बीच में ना नियरली इतना हमारे पास अब अच्छा खासा फॉरेक्स हो चुका है। ठीक है, तो थोड़ा और जानते हैं कि फॉरेक्स रिजर्व में क्या क्या चीज़ें आती हैं। ये यूपीएससी ने मल्टीपल टाइम्स इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ रखा है, तो थोड़ा ध्यान से। चार चीज़ें आती हैं। पहला है F C A, that is foreign currency assets, दूसरा हो गया गोल्ड रिजर्व, तीसरा हो गया S D R special drawing rights, and चौथा हो गया I am F. हम एक एक करके इन चारों को डिस्कस भी करेंगे, बट एक चीज़ देखो, एक्चुअल में ना वर्ल्ड में अगर मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व किसके पास है, वो है चाइना के पास। ठीक है, उसके बाद किसके पास है, सेकंड पे आ जाता है जापान, तीसरे नंबर पे आ जाता है स्विट्ज़रलैंड। ठीक है, अब देखो जो चौथे नंबर पे है ना, चौथे नंबर पे थोड़ा ऊपर नीचे है। एक्चुअल में क्या होता है, इंडिया एंड रशिया इनके ना फॉरेक्स रिजर्व काफ़ी हद तक सिमिलर से ही हैं। मतलब पहले क्या होता था, पहले रशिया के काफ़ी ज़्यादा थे हमारे से, but over the time India के फॉरेक्स रिजर्व्स काफ़ी बढ़ गए, तो इंडिया आ गया था फोर्थ नंबर पे एंड रशिया चला गया था फिफ्थ नंबर पे in terms of forex. But बीच में फिर से क्या हुआ, बीच में ओवर the time फिर से रशिया के फॉरेक्स रिजर्व थोड़े बढ़ गए और इंडिया के थोड़े से कम हो गए, तो इंडिया फिफ्थ पे आ गया। तो ये फोर्थ फिफ्थ में ना थोड़ा ऊपर नीचे चलता रहता है, बट ये टॉप थ्री तो मोस्टली मतलब इसी टाइम मोस्ट ऑफ ना कि थोड़ा बहुत इसी रेंज में ही रहे हैं, बट आप समझ सकते हो कि इंडिया और रशिया आप मान सकते हो कि फोर्थ एंड फिफ्थ में थोड़ा इंटरचेंज ऊपर नीचे होते रहते हैं पिछले कुछ टाइम के अंदर, राइट। इसके साथ ही देखो अगर आप, आपने एफ सी ए डेफिनेटली आपने स्टैटिक पोर्शन में तो पढ़ा ही होगा, वो क्या होता है, एफ सी एज होते हैं, सॉरी फॉरेक्स रिजर्व्स होते हैं उस टाइप के एसेट्स जो कि एक पर्टिकुलर बैंक जैसे सेंट्रल बैंक जो हमारा आर बी आई है, आर बी आई के द्वारा होल्ड किए जाते हैं इन फॉरेन करेंसी, ठीक है ना, जिसमें बॉन्ड्स हो गया, ट्रेजरी बिल्स हो गया या अदर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, तो सारी की सारी चीज़ें हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स में आ जाती हैं। और जब मैं बात करता हूँ ना फॉरेन करेंसी एसेट्स की, तो मोस्टली हमारे पास यू एस डॉलर्स में ही फॉरेन करेंसी एसेट्स हैं। इसमें से देखो सबसे ज़्यादा जो कंपोनेंट है ना, जो चारों में से सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूट करता है इन फॉरेक्स रिजर्व, वो एफ सी ए ही है, फॉरेन करेंसी एसेट्स। फिर गोल्ड आ जाता है, फिर एक्चुअल में ना एस डी आर और अगर मैं बात करूँ रिवर्स ट्रांसपोजिशन की, तो ये काफ़ी ऊपर नीचे होते रहते हैं। पहले क्या होता था, पहले रिवर्स ट्रांसपोजिशन ज़्यादा होते थे इंडिया के पास as compare to S D R, but थोड़े टाइम पहले क्या हुआ, एस डी आर में ना नया एलोकेशन हुआ, इंडिया को कुछ नई चीज़ें एलोकेट हुई, उसके बाद हमारा एस डी आर बढ़ गया था, ठीक है। तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ये चीज़ें होती रहती हैं, बट फर्स्ट एंड सेकंड तो यही हैं, that is foreign currency assets followed by gold reserves, right. और ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, देखो हमें फॉरेक्स रिजर्व्स क्यों चाहिए, अब क्यों चाहिए, क्योंकि देखो कल को क्या हो गया, मान लो कि कल को नाइनटीन नाइन्टी वन जैसा कोई इशू ना आ जाए, हमें बाहर से चीज़ें इंपोर्ट करवानी पड़ेंगी ना, हमारे बाहर से चीज़ें जैसे फॉर एग्जांपल हमें फ्यूल इंपोर्ट करना पड़ता है, ठीक है ना, तो कई बार अगर हमें फ्यूल इंपोर्ट करना हो तो हमें फ्यूल के बदले में डॉलर देना पड़ेगा, राइट। तो अगर हमारे पास फॉरेन करेंसी एसेट्स होंगे, फॉरेक्स रिजर्व्स होंगे, तो तभी हमें वो चीज़ हेल्प कर पाएगी, राइट। उसके साथ ही देखो अगर ऐसा हो, अगर हमारे फॉरेक्स रिजर्व बहुत ज़्यादा कम हो जाएं तो कॉन्फिडेंस हमारे अंदर इंडिया की, इंडिया के ओवरऑल इकॉनमी के अंदर जो वर्ल्ड के इन्वेस्टर्स हो गया उनका कॉन्फिडेंस इसके अंदर डाउन हो जाता है, ठीक है। साथ ही कल को कुछ मतलब करेंसी रिलेटेड इशू आ जाए, जैसे फॉर एग्जांपल कि अब अगर one dollar is equal to seventy five है, कल को ऐसा हो कि one dollar is equal to hundred आ जाए अचानक से, या वन डॉलर इक्वल टू कुछ और बढ़ जाए, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या हो सकता है, अगर आर बी आई के पास अच्छे खासे रिजर्व्स है ना, तो उस रिजर्व का यूज़ करके हम उसको स्टेबलाइज करने में हमारी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। कुछ एक्सटर्नल शॉक्स हो जाएं या कुछ और शॉक्स हो जाए क्राइसिस के टाइम पे, जब बोरिंग ज़्यादा ना मिल पाए, तब वहाँ पे फॉरेन फॉरेक्स रिजर्व हमारी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। अब वो कंपोनेंट्स की बात कर रहे हैं, जैसे मैंने बताया था ना, एक फॉरेन करेंसी एसेट्स है, एक गोल्ड हो गया, स्पेशल ड्राइंग राइट्स हो गया, रिजर्व ट्रांसपोजिशन हो गया, तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। अगर बात करूं मैं फॉरेन करेंसी एसेट्स की, तो सिंपली वो एसेट्स जो इंडिया की currency that is rupee, rupee के अलावा किसी और करेंसी में वैल्यू किए जाते हैं, that are known as foreign currency assets. और जैसा कि मैंने आपको बताया ही, फॉरेक्स रिजर्व में सबसे बड़ा कंपोनेंट क्या है, वो फॉरेन करेंसी एसेट्स ही तो हैं। अब देखो, अब इंडिया ने मान लो डॉलर, मतलब आर बी आई ने बहुत सारे डॉलर अपने पास रख लिए। अब कल को ऐसा भी तो होगा कि डॉलर की वैल्यू डेप्रिशिएट होएगी या अप्रिशिएट होएगी, ठीक है ना। सिमिलरली यूरो, पाउंड, येन, इन सभी की भी वैल्यू ऊपर नीचे होती रहती है, तो अकॉर्डिंगली हमारे फॉरेक्स रिजर्व भी बढ़ते या कम होते रहते हैं इसके कॉरस्पॉन्डिंग भी, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं। दूसरा देखो, गोल्ड तो आप जानते ही हो कि गोल्ड रिजर्व आर बी आई के पास पड़े होते हैं, ठीक है, तो उसको ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। तीसरी चीज़ है हमारे पास special drawing rights. Special drawing rights आपको पता है ये I am F से रिलेट करता है। अब ये I am F के द्वारा बनाया गया था कब, नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर, and it is an international reserve asset, right. एक इंपॉर्टेंट चीज़ जाननी और भी ज़रूरी है कि ये एस डी आर कोई करेंसी नहीं है। इसके ऊपर ना क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी यू पी एस सी में ही कि एस डी आर कोई करेंसी नहीं है, ना ही ये क्लेम है I am F के ऊपर, ठीक है। देखो जैसे ना जब हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस पढ़ रहे थे तब मैंने आपको कोटा सिस्टम के बारे में बताया था कि किस तरह से I am F के अंदर वेरियस वेरियस कंट्रीज़ को डिफरेंट डिफरेंट कोटा दे रखा है, राइट। तो वहाँ पे एस डी आर का भी रोल आ जाता है। और अगर बात करूँ कि एस डी आर की वैल्यू कैसे डिफाइन करी जाती है, वो डिफाइन करी जाती है पांच करेंसीज के ऊपर। वो पांच करेंसीज है कौन सी? पहला है यू एस डॉलर, दूसरा है यूरो, तीसरा जापानीज येन, चौथा चाइनीज युआन एंड पांचवा ब्रिटिश पाउंड। तो इन पांचों करेंसीज की बास्केट के बेसिस के ऊपर एस डी आर की वैल्यू है वो डिटरमिन करी जाती है, ठीक है। And it is a potential claim on freely usable currencies of I M F member, ठीक है। तो ये हो गया एस डी आर के रिगार्डिंग। और कुछ देखना हो तो देखो इंटरेस्ट रेट जो होगा तो एस डी आर आई बोल देंगे, ठीक है। और जो मैं बोल रहा था ना कि आपको कि नई एलोकेशन करी गई है अंडर ऑफ एस डी आर, तो उसमें इंडिया को भी एक कंट्रीब्यूशन इसके अंदर इंडिया का भी एलोकेशन बढ़ा दिया गया है। चौथी चीज़ क्या है? चौथी चीज़ आ जाती है R T P, that is reverse transposition in I M F. अब आर टी पी क्या है? देखो इसके अंदर क्या होता है कि रिक्वायर्ड कोटा ऑफ करेंसी, ठीक है ना, जितने भी करेंसी बोली गई है उसका एक सर्टेन पोर्शन हर कंट्री को I am F को देना पड़ता है ताकि वो उस पर्पसेस के लिए उसको यूज़ कर पाए। ज़्यादा डिटेल में इसको जाने की ज़रूरत नहीं है, बट आप समझ गए कि रिवर्स ट्रांसपोजिशन किससे रिलेट करता है, वो रिलेट करता है I am F से। तो अगर मैं बात करूँ फॉरेक्स रिजर्व में चार कंपोनेंट्स कौन से थे, पहला था फॉरेन करेंसी एसेट्स जो कि सबसे बड़ा पार्ट है फॉरेक्स रिजर्व का, फॉलोड बाय गोल्ड, ठीक है, followed by S D R and चौथा रिवर्स ट्रांसपोजिशन। तो मेक श्योर आपको चारों की चारों चीज़ें पता हों कि ये चीज़ क्या है एंड अकॉर्डिंगली किस तरह से ये फॉरेक्स रिजर्व पे इम्पैक्ट डालती हैं, ठीक है। देखो कुछ ना मैं आपको एग्जांपल के तौर पे क्वेश्चंस भी लेके आया हूँ, थोड़ा मैंने इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस आपके साथ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में भी डिस्कस किए थे, बट यहाँ भी एक बार पढ़ लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या पूछा गया कि आर्टिफिशियल करेंसी इनमें से किसको ट्रीट किया जाता है, तो इसका सिंपल सा क्या आंसर है, इसका आंसर है special drawing rights. I hope आपको ना अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट हो गया या ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट हो गया, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये आर्टिफिशियल करेंसी नहीं है, ये तो बेसिकली इन्वेस्टमेंट के मतलब इन्वेस्टमेंट कह लो या फिर ना मनी रेज करने के तरीके हो जाते हैं, राइट। तो इसका आंसर क्या है, option number C S D R. उसी तरह से दो हज़ार सोलह में देखो क्या पूछा गया कि which of the following currency has been propose to be added to basket of I M F S D R. देखो पहले क्या होता था, जो मैंने आपको एस डी आर के रिगार्डिंग पांच करेंसीज बताई ना, उसमें थी टोटल चार। एक तो यू एस डॉलर था, ठीक है ना, ब्रिटिश पाउंड था, साथ ही साथ जापानीज येन जो था वो था, एंड चौथा यूरो था। उसके बाद क्या हुआ, जो चाइनीज़ का युआन कह लो या फिर रेनमिनबी कह लो, फिर उसको पांचवी करेंसी बनी थी जिसको ऐड किया गया था। अब क्योंकि दो हज़ार सोलह के टाइम ये वाली चीज़ न्यूज़ में थी तो यू पी एस सी ने उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ लिया एंड अकॉर्डिंगली इसका आंसर हो जाएगा रेनमिनबी। तो यहाँ से हमें ये सीखने को मिलता है कि जो चीज़ें ना न्यूज़ में आ रही हैं या डिस्कस हो रही हैं कि ये चीज़ करने की बात की जा रही है, तो कहीं ना कहीं हमें वो चीज़ें कवर कर लेनी चाहिए और वो हमें अकॉर्डिंगली एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने में हमारा हेल्प भी कर सकती हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया। यहाँ क्या है, regarding I M F which of the following statement is correct, it grants loan to any country. नहीं, देखो अगर मैं I am F की बात करूँ ना तो I am F अपनी मेंबर कंट्रीज को ग्रांट लोन्स देता है, ठीक है ना। यही तो मतलब मेंबर कंट्रीज बनने का फ़ायदा यही तो हुआ कि वहाँ पे जब आप मेंबर I am F का मेंबर बन जाते हो तो अकॉर्डिंगली आपको लोन मिल जाता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसी तरह से देखो दो हज़ार बीस बहुत ही रिसेंटली अभी पूछा गया था कि गोल्ड ट्रांच किससे रिलेटेड है। देखो ज़्यादा डिटेल में अगर नहीं भी पता बट इतना तो पता है कि ये क्रेडिट सिस्टम है जो I am F देता है अपने मेंबर्स को। बस इतना ही जानना था कि ये I am F से रिलेटेड है, ये डब्ल्यू टी ओ से रिलेटेड नहीं है, ये सेंट्रल बैंक से रिलेटेड नहीं है, ये वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड नहीं है, ये रिलेटेड है I am F से। इतना पता होता अकॉर्डिंगली हम अपने आंसर तक पहुंच जाते। तो देख रहे हो कि इन टॉपिक से कितने ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, I am F से ही मल्टीपल टाइम्स क्वेश्चन आ गया है। उसी तरह से आप देखो तो डब्ल्यू टी ओ से भी लगभग हर साल क्वेश्चन ही आता है। तो ये कुछ टॉपिक्स होते हैं जो आपको ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से जब आप उनको एनालाइज करते हो तो आपको ईजिली मिलेगा कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो यू पी एस सी के काफ़ी फेवरेट्स हैं, राइट। और अगर आपकी उन पर प्रैक्टिस अच्छी है तो कहीं ना कहीं आप अपने एग्जाम में डेफिनेटली अच्छा परफॉर्म करोगे ही करोगे, क्योंकि आपने जो यू पी एस सी के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको कैटर कर लिया है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला टॉपिक क्या है, Inflation Targeting के बारे में, राइट। देखो इन्फ्लेशन आप समझते ही हो, ठीक है। तो इन्फ्लेशन का एक टारगेट बेसिकली ना बनाया गया है कि आर बी आई जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, या फिर मैं बात करूं अगर तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का एक्चुअल में ना रोल है। क्या रोल है कि उसको ना इन्फ्लेशन जो है ना उसको एक बैंड में रखना है, और वो बैंड क्या है, वो बैंड है टू टू सिक्स परसेंट, ठीक है ना। यानी कि इसको ना four plus minus two percent भी बोलते हैं कि उसको जो इन्फ्लेशन है वो दो से छः परसेंट या four plus minus two percent के बीच में रखनी है। इसको देखो टॉलरेंस लिमिट भी बोलते हैं कि लोअर टॉलरेंस लिमिट होगी दो percent and upper tolerance limit हो गई छः परसेंट। अभी ये न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसीलिए था कि देखो क्योंकि ना पिछले कुछ टाइम के अंदर ऐसा देखा गया है कि जो हमारी इन्फ्लेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है ना। ओवर the पिछले एक एक साल कह लो, दो साल कह लो, पिछले एक दो सालों में हमारी इन्फ्लेशन काफ़ी बार छः परसेंट से ऊपर भी देखी गई है, बट काफ़ी बार पाँच परसेंट, साढ़े पाँच परसेंट इस रेंज में तो डेफिनेटली काफ़ी बार आ ही चुकी है, ठीक है। तो इस वजह से हमें Inflation Targeting के बारे में भी थोड़ा जान लेना चाहिए। देखो आपको जैसे मैंने आपको बताया कि सी पी आई इन्फ्लेशन की बात करी जा रही है, यहाँ पर भी देखो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इन्फ्लेशन जब हम बात करते हैं जो आर बी आई के द्वारा नोटि मतलब बेसिकली आर बी आई जिसको टारगेट करने की कोशिश करता है वो किस टाइप की इन्फ्लेशन है, तो वो है सी पी आई कंज्यूमर, ठीक है ना। तो सी पी आई को आपने बोलना है। साथ ही साथ ये भी आप समझ गए four plus minus two percent क्या होता है एंड टॉलरेंस लिमिट क्या होती है। अब एक चीज़ होती है फ्लेक्सिबल Inflation Targeting फ्रेमवर्क, ये आने वाली स्लाइड्स में आपको डिस्कस करूंगा कि फ्लेक्सिबल Inflation Targeting का क्या मीनिंग है, ठीक है। अभी हम डिस्कस करेंगे, इस पे आएंगे। अब होता क्या है, एक चीज़ देखो, ये four plus minus two percent ये डिसाइड किसने किया? ये ऐसा क्यों नहीं कर दिया कि जीरो प्लस माइनस टू या समथिंग कुछ ऐसा क्यों नहीं कर दिया? देखो ये डिसाइड किया जाता है कि कितना इन्फ्लेशन को इस रेंज में रखना है, ये कौन डिसाइड करता है? ये डिसाइड किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये टारगेट को ना सेट करती है इन कंसल्टेशन विद आर बी आई, ठीक है ना। तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो आर बी आई के साथ बेसिकली कंसल्ट करती है कि हमें टारगेट क्या रखना है, और टारगेट एक बार डिसाइड हो गया फिर वो कह लो चाहे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कह लो या आर बी आई की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। मतलब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी तो एक्चुअल में ना रेट्स बताती है कि इतना रेट होना चाहिए एंड उन पर्टिकुलर रेट्स के हिसाब से आर बी आई कोशिश करती है इन्फ्लेशन टारगेट को इस पर्टिकुलर रेंज में रखने का, राइट। आप इन्फ्लेशन के बारे में तो जानते ही हो, ठीक है ना, कि इन्फ्लेशन क्या होता है कि परचेजिंग पावर जो हमारी करेंसी की होती है वो कम हो जाती है और जो price of goods and services हैं, जब बास्केट ऑफ गुड्स कह लो, वो बढ़ती रहती हैं, ठीक है ना। तो जैसे अगर प्राइजेस बढ़ रहे हैं उसको हम बोल देते हैं क्या, इन्फ्लेशन, राइट। प्राइजेस अगर कम हो रहे होते हैं तो उनको बोल क्या देते हैं, उनको बोल देते हैं डिफ्लेशन। उसी तरह से एक वर्ड होता है डिसइन्फ्लेशन। अब डिसइन्फ्लेशन ना काफ़ी बार कंफ्यूजिंग हो जाता है कि डिसइन्फ्लेशन का क्या मीनिंग है और डिफ्लेशन का। देखो सिंपल सी चीज़ें समझो, अगर तो प्राइजेस कम हो रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आज वीट हंड्रेड रुपीज़ में मिल रही थी, कल को अगर ये नाइन्टी फाइव में मिलने लग जाए तो चीज़ें सस्ती होगी ना, तो इसको हम बोल देंगे deflation. On the other hand अगर मैं बात करूं जैसे फॉर एग्जांपल की मान लो कि आज ना हंड्रेड रुपीज़ में वीट मिल रही थी, एक साल बाद ये मिल रही है एक सौ बीस में, फिर तीसरे साल ये मिल रही है एक सौ पच्चीस में। अब यहाँ पे देखो क्या हुआ, प्राइजेस यहाँ से यहाँ भी बढ़े, यहाँ से यहाँ भी बढ़े, बट जब यहाँ से यहाँ बढ़ रहे थे तो लगभग ना बीस परसेंट चेंज आया, मतलब सौ से एक सौ बीस गए तो बीस परसेंट चेंज आया। बट जब वो एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस गए अगले साल तो चेंज बहुत ही कम है, मतलब अगर मैं बात करूँ तो नियरली सिर्फ चार परसेंट का चेंज है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस कर रहे हो कि महंगाई तो बढ़ रही है यहाँ से यहाँ पर भी, पर महंगाई स्लो रेट से साथ बढ़ रही है। समझ रहे हो कि महंगाई तो डेफिनेटली बढ़ रही है डिसइन्फ्लेशन के केस में, बट वो उसकी जो रेट ऑफ इंक्रीज है ना इन्फ्लेशन का, वो कम हो गया है। तो इसी चीज़ को बोल देते हैं डिसइन्फ्लेशन। तो I hope अब तीनों वर्ड्स क्लियर होंगे। इन्फ्लेशन मतलब कि जैसे प्राइजेस बढ़ रहे हैं तो उसको इन्फ्लेशन बोल देंगे, डिफ्लेशन का मतलब प्राइजेस कम हो रहे हैं, और डिसइन्फ्लेशन का मतलब कि प्राइजेस तो बढ़ रहे हैं बट जो रेट ऑफ इंक्रीज है वो कम है, ठीक है जी। तो ये चीज़ें होगी। साथ ही साथ परचेजिंग पावर कम होती रहती है जैसे जैसे हम इन्फ्लेशन की बात करते हैं। तो ये हो गया रिगार्डिंग इन्फ्लेशन। और जब मैं बात करता हूँ Inflation Targeting की कि क्या आर बी आई की जो मेजर्स अडॉप्ट करती है वो किस तरह से अडॉप्ट करती है, तो उसके रिगार्डिंग आ जाती हैं दो चीज़ें। क्या? पहली चीज़ है strict inflation targeting. Strict inflation targeting का क्या मतलब है कि आर बी आई का ना सिर्फ एक ही काम है, मतलब बेसिकली उसका रोल क्या है, उसका रोल ये है कि उसको बस इन्फ्लेशन को मैनेज करना है, ठीक है ना। तो अगर सिर्फ आर बी आई का सिर्फ फंक्शन ये हो कि इन्फ्लेशन को उसको यहाँ पे मैनेज करना है इस पर्टिकुलर नंबर के आसपास, तो उसको बोल देंगे हम strict inflation targeting. But on the other hand अगर आर बी आई का क्या काम हो, इन्फ्लेशन तो हो ही हो, बट साथ में एक्सचेंज रेट को स्टेबलाइज करना, आउटपुट को स्टेबलाइज करना, एम्प्लॉयमेंट की ग्रोथ रेट आना, इंटरेस्ट रेट को स्टेबलाइज करना, ये अगर डिफरेंट डिफरेंट गोल्स आर बी आई के पास होते हैं तब हम उसको बोल देते हैं तब फ्लेक्सिबल Inflation Targeting. जैसे फॉर एग्जांपल जब कोविड नाइन्टीन आया इंडिया में, तब क्या किया आर बी आई ने? देखो आर बी आई ने ना इन्फ्लेशन को तो चलो मैनेज करना ही था, बट वहाँ पे ज़रूरत क्या थी, हमें ग्रोथ की ज़रूरत थी, हमें लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने की ज़रूरत थी, ठीक है, उनके मतलब वेजेस उनकी इंक्रीज हो पाएँ या ओवरऑल ना मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा बेहतर बन पाए, ये सारी चीज़ों की ज़रूरत थी। तो हमारा जो आर बी आई क्या काम क्या करता है, वो फ्लेक्सिबल Inflation Targeting है, यानी कि इन्फ्लेशन पे तो उसका अटेम्प्ट है ही है उसको कंट्रोल करने का, but at the same time different other चीज़ें, चाहे वो ग्रोथ हो गया, एम्प्लॉयमेंट हो गया, एक्सचेंज रेट की स्टेबिलिटी हो गया, आउटपुट को स्टेबिलिटी करना, इंटरेस्ट रेट को स्टेबल करना, ये डिफरेंट डिफरेंट भी वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी, सेंट्रल बैंक इन चीज़ों के रिगार्डिंग भी कंसर्न रहता है एंड इसी को बोल देते हैं फ्लेक्सिबल Inflation Targeting. ठीक है, तो I hope आपको ये भी समझ आया होगा। साथ ही साथ ना आप मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में भी पढ़ लेना कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या होती है। जैसे फॉर एग्जांपल इसमें टोटल होते हैं छः मेंबर्स, तीन आते हैं आर बी आई से, तीन आते हैं गवर्नमेंट के द्वारा बेसिकली अपॉइंट किए जाते हैं। इन तीन में से एक क्या होता है, एक होते हैं आर बी आई गवर्नर, बाकी दो मेंबर और होते हैं और तीन यहाँ पे होते हैं। ठीक है ना। अगर इनको कोई डिसीजन लेना होता है वो कैसे लिया जाता है, वो लिया जाता है on the basis of majority. और अगर मेजॉरिटी नहीं हो, बेसिकली अगर टाई हो जाए तो टाई के केस में क्या होता है, आर बी आई गवर्नर के पास कास्टिंग वोट होता है, राइट। तो ये सारी की सारी चीज़ें I hope आपने ना पढ़ रखी होंगी अपने मॉड्यूल में। तो ये हो गया रिगार्डिंग Inflation Targeting. ठीक है जी, बहुत बढ़िया। अगली न्यूज़ क्या है, चाइना डिजिटल करेंसी। तो ये देखो ना, चाइना की डिजिटल करेंसी काफ़ी बार ना पिछले एक साल में न्यूज़ में आई थी, तो थोड़ा इसके बारे में ना और जान लेते हैं। अगर मैं इसका सही से नाम बताऊं कि इसका एक्चुअल नेम क्या है, वो है D C E P. D C E P मतलब डिजिटल करेंसी इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट, ठीक है ना। तो बेसिकली या फिर इसको डिजिटल रेनमिन भी, ठीक है ना, रेनमिन भी अभी पढ़ा ना हमने, चाइनीज़ की जो करेंसी है उसको रेनमिन भी बोलते हैं, तो वही उसकी ना डिजिटल फॉर्मेट में है। बेसिकली चाइना की जो करेंसी है उसका अगर मैं डिजिटल वर्जन की बात कर दूं तो मैं क्या उसको बोलूँगा, D C E P, digital currency electronic payment. अब यहाँ पे बात होगी डिजिटल करेंसी की, तो ये कोई ऐसा नहीं है कि जैसे हम नोट लेके घूमते हैं, ये क्या है, ये डिजिटली मिलेगी। और इस वजह से इसको क्या किया जा सकता है, इसको डाउनलोड किया जा सकता है, इसको एक्सचेंज किया जा सकता है वाया एप्लीकेशन। और ये एप्लीकेशन किसके द्वारा ऑथराइज की जाती है, जो चाइना का सेंट्रल बैंक है। जैसे इंडिया का आर बी आई है ना, उसी तरह से चाइना का अपना एक सेंट्रल बैंक है, that is People's Bank of China. तो वो पर्टिकुलर बैंक ऑथराइज करेगा एक एप्लीकेशन को और उसके बेसिस पे आप ये जो चाइना की डिजिटल करेंसी है उसको डाउनलोड कर सकते हो, आपस में एक्सचेंज कर सकते हो, so on and so forth. और क्या जानना ज़रूरी है कि यहाँ पे आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं चाहिए इस चीज़ के लिए। ये काम किस चीज़ के करती है, नियर फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर, that is N F C. N F C क्या होता है, ये आप अपने ना साइंस टेक में आपने ना पढ़ लेना, उसके रिगार्डिंग थोड़ा पीछे की ना टेक्नोलॉजी इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट हो सकती है। If I am not wrong U P S C इसके रिगार्डिंग हमसे एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पूछ चुकी है रिगार्डिंग नियर फील्ड कम्युनिकेशन, ठीक है। इसके साथ ही देखो ये पायलट ट्रायल्स हैं कुछ और कंट्रीज, चाहे वो स्वीडन हो, साउथ कोरिया हो, थाईलैंड हो, यहाँ पर भी इस टाइप के पायलट प्रोजेक्ट्स रन किए जा रहे हैं। अगर बात करें डिजिटल करेंसी की, तो ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ही होती है, जैसे कैश की फॉर्म में नहीं नहीं होती कि जैसे नोट हो गया या ऐसा कुछ हो गया, कॉइन्स हो गया, इस फॉर्म में नहीं होती। ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होती है और ये टेंजिबल नहीं होती। टेंजिबल मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसको हम बेसिकली टच कर पाएँ, तो आपको इसको टच नहीं कर पाओगे, बस आपको पता है कि अच्छा हाँ ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में इस तरह से एग्जिस्ट करती है, ठीक है। इसको देखो डिजिटल मनी भी कह सकते हैं, साइबर कैश भी कह सकते हैं, जैसा कि जैसा मतलब क्रिप्टो करेंसी बेसिकली होती है। अब देखो होता क्या है कि क्रिप्टो करेंसी में ना कोई सेंट्रल बैंक नहीं इन्वॉल्व होता, राइट। उसमें सारी चीज़ें क्या होती हैं, मतलब एक तरीके से डिसेंट्रलाइज्ड होती हैं, ठीक है ना। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ तो सेंट्रल बैंक इन्वॉल्व हो गया ना, तो थोड़ा सा वहाँ पे कॉन्फिडेंस बन सकता है लोगों का कि अच्छा शायद हो सकता है कि ये चीज़ उतनी वोलेटाइल ना हो जैसा हम बेसिकली बिटकॉइंस या और चीज़ों में देखते हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी आप जान सकते हो, ठीक है। क्रिप्टो करेंसीज तो आप डेफिनेटली जानते ही होंगे, आजकल तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहती है, हो सकता है आप में से कुछ लोग इन्वेस्ट भी करते हों, राइट। और एक हमारे पास ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ इंपॉर्टेंट क्रिप्टो करेंसीज के बारे में, जैसे बिटकॉइन का नाम आपने सुना होगा, फिर लिब्रा का नाम भी एक्चुअली फेसबुक से रिगार्डिंग न्यूज़ में रहता है, इथीरियम, रिपल, लाइटकॉइन, तो डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं किसके, क्रिप्टो करेंसी के, राइट। और इसके रिगार्डिंग पीछे की टेक्नोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो वो हो जाती है डिस्ट्रीब्यूटेड पब्लिक लेजर टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड मतलब कि जितने भी एक तरीके से कह लो कि नोड्स जो एक नेटवर्क के अंदर होते हैं उनके बीच में सब में डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, और जैसे ही एक जगह पे कोई चेंजेस आते हैं वो कॉरस्पॉन्डिंग हर जगह करने पड़ते हैं। इसी वजह से ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ना सिक्योर मानी जाती हैं एक तरीके से, ठीक है ना। तो काफ़ी सिक्योरिटी होती है, डिसेंट्रलाइज होती हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको इनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा जान लेते हैं Dogecoin के बारे में, ठीक है ना। देखो Dogecoin ना न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि इसकी वैल्यू अचानक से बढ़ गई थी, ठीक है। तो जानते हैं कि एक्चुअल में क्यों बढ़ी थी या फिर Dogecoin है क्या। तो अगर Dogecoin का नाम आप सुनोगे आप क्या बोलोगे कि ये क्या है, ये एक क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है। और इसको एक्चुअल में ना बिटकॉइन का ऑल्टरनेटिव भी माना जाता था, ठीक है। तो एक तरीके से आप और चीज़ें तो हमें देखो ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, बट एक चीज़ जान लो कि जैसे बिटकॉइंस था, ठीक है ना, बिटकॉइन किसके द्वारा बनाया गया था, सतोशी नाकामोटो। कौन है ये तो नहीं पता, बट चलो नाम तो यही है कि सतोशी नाकामोटो के द्वारा बनाया गया था। तो बिटकॉइन के अंदर ना मैक्सिमम नंबर बता दिया गया है, और वो क्या है कि दुनिया में इक्कीस मिलियन से ज़्यादा बिटकॉइंस नहीं हो सकते, बट डोजी कॉइन्स के ऊपर ऐसी कोई लिमिट नहीं है, यानी कि डोजी कॉइन्स दुनिया में कितने मर्जी हो सकते हैं। करंटली ये हंड्रेड बिलियन से भी ज़्यादा है, ठीक है। और क्यों इसका देखो अचानक से जो Dogecoin की वैल्यू में राइज क्यों हुआ था, क्योंकि ये कॉइन बेस के ऊपर इसकी लिस्टिंग हो गई थी, ठीक है ना। और कॉइन बेस क्या है? कॉइन बेस है यू एस के अंदर वर्चुअल करेंसी एक्सचेंज, ठीक है ना। तो इनकी भी वर्चुअल करेंसीज की भी ना एक्सचेंज होती है, तो वहाँ पे इसको जब लिस्ट कर दिया गया था तो डोजी कॉइन की अकॉर्डिंगली वैल्यू बढ़ गई थी। और जैसा कि सभी मतलब क्रिप्टो करेंसीज में होता ही है, ये भी हाईली वोलेटाइल है और काफ़ी जल्दी राइज भी करती है और काफ़ी जल्दी क्रैश भी करती है। क्यों करती है? क्योंकि इसके पीछे ना कोई एसेट की बैकिंग नहीं है। एसेट बैकिंग नहीं है मतलब कि इसके पीछे कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है, जैसे कि लैंड हो गया, गोल्ड हो गया, तो कोई इंट्रिंसिक वैल्यू ना होने की वजह से इसके प्राइजेस बहुत ही अचानक से, मतलब प्राइजेस कहने का मतलब इसकी वैल्यूज़ अचानक ही बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं या अचानक ही बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम भी हो जाती हैं, ठीक है। तो ये नाम एक तो कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि डायरेक्टली भी इसके रिगार्डिंग हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में इस टाइप के क्वेश्चंस देखे हैं एंड हो सकता है कि आने वाले टाइम में भी यू पी एस सी हमसे इस टाइप के क्वेश्चन दोबारा पूछ भी ले। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं स्टेबल कॉइन्स के बारे में। अभी स्टेबल कॉइन्स भी ना दरअसल उसी टाइप से रिलेटेड हैं। अगर मैं बात करूं क्या है कि ये भी एक टाइप की क्रिप्टो करेंसी ही है, बट ये पेग्ड हैं किसी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट बैक्ड करेंसी के साथ। तो यानी कि जैसे ही उस गवर्नमेंट बैक्ड करेंसी की वैल्यूज चेंज होंगी, अकॉर्डिंगली आपको स्टेबल कॉइन्स की भी वैल्यू चेंज होती हुई मिलेंगी। तो इसके अंदर different different bundle of assets हैं, जैसे कि शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज़ हो गया, cash, government debt, commercial papers. तो डिफरेंट बंडल ऑफ एसेट्स को मतलब बेसिकली रिजर्व में रखा गया इसके अंदर एंड अकॉर्डिंगली ये चीज़ें इसके अंदर हो जाती हैं, ठीक है। तो कुछ चीज़ें और भी आप स्टेबल कॉइन्स के बारे में पढ़ सकते हो, जैसे कि फिएट कोलेटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन्स। यहाँ क्या होता है फिएट कोलेटरलाइज्ड स्टेबल कॉइन्स के अंदर कि जैसे फॉर एग्जांपल डॉलर हो गया, यूरो हो गया, पाउंड हो गया, इसके साथ इनको कोलेटरलाइज किया जाता है, यानी कि इसके पीछे जो एसेट सिक्योरिटी होती है ना वो इन चीज़ों से आती है, ठीक है। उसी तरह से अगर इन स्टेबल कॉइन्स की जो बैकिंग है वो किसी और एसेट से आए, जैसे कि मान लो कि फिजिकल गोल्ड से आए या फिर commercial paper, bond, real estate, इन चीज़ों से आए तो उसको हम स्टेबल कॉइन्स बोल सकते हैं बैक्ड बाय अदर एसेट। उसी तरह से क्रिप्टो के साथ अगर लिंक हो कि क्रिप्टो जैसे वैल्यू चेंज होएगी उसके कॉरस्पॉन्डिंग अगर स्टेबल कॉइन की वैल्यू चेंज हो रही है तो वहाँ पे भी उनको हम क्रिप्टो कोलेटरलाइज बोल देंगे। और यहाँ पे देखो क्रिप्टो की जो इशू होता है that is volatility का, वो यहाँ पर भी देखा गया है। उसी तरह से नॉन कोलेटरलाइज यानी कि यहाँ पे किसी भी चीज़ की बैकिंग नहीं होती, ठीक है। तो आप स्टेबल कॉइन्स के बारे में भी समझ गए, डॉजी कॉइन तो हमने समझ ही लिया था, राइट। आगे चलते हैं एंड डिस्कस कर लेते हैं करेंसी वॉच लिस्ट के बारे में। अब देखो दरअसल में हुआ क्या है, जो U S United States of America है उसने ग्यारह कंट्रीज़ को अपनी जो करेंसी मैनिपुलेटर वॉच लिस्ट, उसके अंदर डाला है। एंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इसने इंडिया को भी इस पर्टिकुलर लिस्ट में रख दिया है। तो जानेंगे हम कि इंडिया को इस पर्टिकुलर वॉच लिस्ट में रखने का रीज़न क्या है एंड क्या क्या पैरामीटर्स हैं जिसके बेसिस पे यू एस ये डिसाइड करता है कि किस कंट्री को हमने वॉच लिस्ट में रखना है एंड किसको नहीं रखना। ठीक है जी। अब होता क्या है कि जो कंट्रीज अनफेयर करेंसी प्रैक्टिसेस, मतलब बेसिकली अगर यू एस को लगता है कि कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जो अनफेयर करेंसी प्रैक्टिसेस को यूज़ कर रही हैं by devaluing currency against dollar, उसको डाल सकता है अंडर करेंसी मैनिपुलेटर। देखो मैं ना आपको एक एग्जांपल दे के समझने की कोशिश करता हूँ। जैसे one dollar is equal to ना आज सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, ठीक है। अब अगर कल को one dollar is equal to ninety हो जाए मान लो, तो होता क्या है, यहाँ पे क्या हुआ, रुपी का डेप्रिसिएशन हुआ ना। और आप एक चीज़ जानते हो कि जैसे ही रुपी डेप्रिशिएट होता है उससे होता क्या है, उससे ट्रेड को बढ़ावा मिलता है। ट्रेड बढ़ावा का मतलब, मेरा कहने का मीनिंग बेसिकली एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा मिलता है और जो इंपोर्ट्स होते हैं वो उस पर्टिकुलर कंट्री के कॉरस्पॉन्डिंग कम हो जाते हैं। देखो चाइना के ऊपर ना काफ़ी बार ये इल्ज़ाम भी लगाया जाता है कि चाइना आर्टिफिशियली ना इस तरीके से एक्सचेंज रेट को मैनेज करता है एंड उस चीज़ को, एक्सचेंज रेट को मैनिपुलेट करने की वजह से चाइना के एक्सपोर्ट्स काफ़ी होते हैं एंड इंपोर्ट्स काफ़ी कम होते हैं, राइट। तो यू एस गवर्नमेंट भी यही चीज़ देखने की कोशिश करती है कि कोई कहीं कोई कंट्री ऐसा तो नहीं है जो ये जो one dollar equal to seventy five है इसको आर्टिफिशियली मैनिपुलेट करके one dollar equal to ninety कर दे, ताकि जो पर्टिकुलर करेंसी है उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट हो एंड साथ ही साथ उन पर्टिकुलर कंट्री के एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएं आर्टिफिशियली एंड इंपोर्ट्स कम हो जाएं। तो यही चीज़ यू एस चेक करती रहती है और इन्हीं पर्टिकुलर कंट्रीज जो यू एस को लगता है कि वो अनफेयर प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं तो उनको करेंसी मैनिपुलेटर वॉच लिस्ट में अकॉर्डिंगली डाल सकती है। ठीक है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो कौन सी, देखो रिपोर्ट किसके द्वारा ये रिलीज की जाती है करेंसी वॉच लिस्ट के रिगार्डिंग, वो है U S department of treasury. तो आपसे ना ये पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी पूछा जा सकता है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है इससे इन्वॉल्व, तो क्या बोलोगे आप, U S department of treasury. और ये एक सेमी एनुअल रिपोर्ट होती है। और अगर मैं बात करूं कि क्या क्या पैरामीटर्स हैं, बेसिकली क्या क्या क्राइटेरियाज हैं जो U S department of treasury के द्वारा लिए जाते हैं ये चेक करने के लिए कि क्या कोई कंट्री वॉच लिस्ट में आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए, तो उसमें क्या इन्वॉल्व हो जाता है। पहली चीज़ सिग्निफिकेंट बायलेटरल ट्रेड सरप्लस, मतलब बेसिकली अगर एक एक्स वाई जी कोई कंट्री है वो एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा करती है और इंपोर्ट काफ़ी कम करती है, कितना कम, बीस बिलियन डॉलर, यानी कि टोटल अगर नेट करने की बात करें, मतलब एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, अगर वो बीस बिलियन डॉलर के ऊपर आ जाता है पिछले बारह मंथ्स के लिए, तो वहाँ पे एक पॉसिबिलिटी बनती है कि उसको वॉच लिस्ट में डाला जा सकता है। उसके साथ ही साथ करंट अकाउंट सरप्लस कितना, कम से कम दो percent of G D P over twelve month period. उसके साथ ही परसिस्टेंट वन साइडेड इंटरवेंशन, जो मैं बोल रहा था ना कि आर्टिफिशियली मैनिपुलेट करने की बात है, कि जैसे एक कंट्री का सेंट्रल बैंक जो है वो इंटरवेंशन के थ्रू ऐसा करे कि डॉलर्स को खरीदता रहे। अब डॉलर्स को खरीदोगे क्या होगा, अगर डॉलर्स को खरीदोगे तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग मार्केट में डॉलर्स कम हो जाएंगे, ठीक है ना। तो उस वजह से डॉलर्स कम हो जाएंगे तो अकॉर्डिंगली उस पर्टिकुलर कंट्री को इससे बेनिफिट हो सकता है। तो ये चीज़ अंडर थर्ड पैरामीटर इसमें देखी गई है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर इंडिया के केस में क्या हुआ है ऐसा। देखो जो यू एस ने बोला है उसमें बोला है कि जो नंबर वन है that is एक तो ट्रेड सरप्लस बहुत ज़्यादा है इंडिया का, उसके साथ ही जो number three that is intervention by the R B I, ऐसा यू एस ने बोला है कि इंडिया क्योंकि ये दो चीज़ों में इन्वॉल्व है इस वजह से इंडिया को हम करेंसी वॉच लिस्ट के अंदर डाल रहे हैं, ठीक है। तो पैरामीटर समझ आ गए क्या क्या थे और इंडिया के ऊपर क्या इल्ज़ाम लगाया जा रहा है यू एस के द्वारा, वो भी हमने समझ लिया। इसके अलावा देखो इंडिया के अलावा और भी कंट्रीज़ हैं, जैसे मैंने आपको बताया था ना कि टोटल ग्यारह कंट्रीज़ को इस लिस्ट में रखा गया है। तो इंडिया के अलावा देखो कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ जैसे चाइना हो गया, जापान को भी रखा है, साउथ कोरिया को भी रखा हुआ है, जर्मनी, ठीक है ना, सिंगापुर, मैक्सिको। तो इतनी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ भी कुछ इसमें इन्वॉल्व हैं जिसको यू एस ने इस पर्टिकुलर लिस्ट के अंदर रखा गया है। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि इंडिया के रखने का क्या कारण है वो आप समझ ही गए कि कौन सा था, एक ट्रेड सरप्लस जो बीस बिलियन डॉलर से ज़्यादा था एंड दूसरा वन साइडेड इंटरवेंशन, बेसिकली जो आर बी आई को उसने बोला है कि आर बी आई क्या कर रहा है, बहुत ज़्यादा डॉलर परचेज कर रहा है, जिस वजह से मार्केट को आर्टिफिशियली मैनिपुलेट करने की कोशिश करी गई है। ऐसा किसने बोला है? ऐसा बोला है यू एस ट्रेजरी डिपार्टमेंट ने, ठीक है जी। तो ये भी समझ आ गया कि करेंसी वॉच लिस्ट क्या है एंड किस तरह से ये चीज़ डील करती है, राइट। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं सॉवरन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के बारे में। समझने की कोशिश करना कि सॉवरन गोल्ड बॉन्ड स्कीम क्या है। देखो कभी आपने अपनी फैमिली में देखा है कि आपकी फैमिली ने मान लो बहुत सारा गोल्ड अपने घर पे रखा हुआ है कि किसी तिजोरी में रख दिया या फिर you know किसी अलमारी में पड़ा हुआ है, राइट। कहीं ना कहीं मतलब अगर नहीं देखा तो कभी सुना तो होगा कि इस पर्टिकुलर पर्सन की फैमिली ने ऐसे घर में ही गोल्ड रख दिया हुआ है। और अब देखो, अब जब ये गोल्ड है ना, ये घर में रख दिया गया है और इसका कोई यूज़ तो हो नहीं रहा, ठीक है ना, वो बस पड़ा हुआ है वहाँ पे, ठीक है। और हम देखो करते क्या हैं, हम देखो गोल्ड में काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्ट भी कई बार करना पड़ता है हमें गोल्ड के लिए, तो इंडिया की काफ़ी हद तक ना इम्पोर्ट बढ़ते आते हैं, इस वजह से हमारे फॉरेक्स पे इम्पैक्ट करता है, राइट। तो कहीं ना कहीं अगर ये जो गोल्ड है इसका कोई यूज़ ही नहीं हो रहा तो हम क्यों खरीद रहे हैं गोल्ड को? क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि गोल्ड की जो वैल्यू है वो फ्यूचर में बढ़ने वाली है। अब इसी वजह से गवर्नमेंट ने क्या सोचा कि अगर हम ना इस तरीके के बॉन्ड ले आएँ, ठीक है ना। अगर गोल्ड बॉन्ड बेसिकली हम इशू करें तो उसमें हमें ना जो फिजिकल गोल्ड यूज़ करना पड़ रहा है, जो फिजिकल गोल्ड ज़रूरी पड़ रहा है यहाँ पे जो लोग अपने घर पे रख रहे हैं, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखो हुआ क्या, अब गवर्नमेंट ने क्या बोला कि ये एक बॉन्ड दे दिया, ये हो, इसको बोल दिया गोल्ड बॉन्ड मान लो, ठीक है। और इसके लिए ना आपने ये परचेज कर लिया, मान लो आपने इस गोल्ड बॉन्ड को परचेज कर लिया। अब गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट आपको इसके कॉरेस्पॉन्डिंग, मान लो आपने ना पचास हज़ार का गोल्ड परचेज किया, ठीक है। अब क्या होगा, मान लो आज से एट ईयर्स के बाद क्या होगा, मान लो इस पचास हज़ार की वैल्यू होगी एक लाख रुपए, ठीक है। तो एक लाख रुपए आठ साल के बाद क्या होगा, आपने जब पचास हज़ार रुपये स्टार्टिंग में इन्वेस्ट किए, ठीक है, अब आठ साल के बाद जो भी इस गोल्ड की वैल्यू होगी ना, जैसे मान लो एक लाख, तो ये एक लाख रुपया आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा क्या होगा, हर साल जैसे मान लो फर्स्ट ईयर के एंड पे आपकी ये जो पर्टिकुलर अमाउंट है इसके ऊपर ढाई परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, फिर दूसरे साल भी आपको ढाई परसेंट इंटरेस्ट, तीसरे साल भी ढाई परसेंट इंटरेस्ट। तो हो क्या रहा है कि एक तो देखो जो आपकी वैल्यू है, जो आपने पचास हज़ार का गोल्ड लगाया, उसकी आठ साल के बाद कितनी वैल्यू होगी आपको वो मिल रही है। इसको क्या बोलते हैं, कैपिटल गेन्स। कैपिटल गेन्स क्यों? क्योंकि आपने जो पचास हज़ार में कोई एसेट खरीदा था, आज उसकी वैल्यू एक लाख हो गई, तो ये हो गया कैपिटल गेन्स। और साथ ही साथ आपको मिल रहा है इंटरेस्ट हर साल, कितना इंटरेस्ट वो मिल रहा है आपको ढाई परसेंट हर साल। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जाननी और ज़रूरी है, वो क्या है कि ये जो कैपिटल गेन्स हुआ ना कि पचास हज़ार की वैल्यू आपकी एक लाख हो गई, इसके ऊपर आपको कैपिटल गेन्स टैक्स जो होता है वो कैपिटल गेन्स टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं देना, बट ये जो आपने इंटरेस्ट कमाया है ना ये बीच में आठ साल में, तो इस इंटरेस्ट पे आप इंटरेस्ट पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। और कितना टैक्स देना पड़ेगा, जो भी इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से बनता है, ठीक है। तो ये है regarding sovereign gold bond scheme. I hope आपको ना ये स्कीम समझ आ गई होगी। अब थोड़ा ना इसको और हम ना एक बार डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या एग्जैक्टली पॉइंट्स हैं। अभी न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अभी इस साल का ना उन्होंने कैलेंडर दिया है। कैलेंडर देने का मतलब एक्चुअल में होता क्या है कि ऐसा नहीं है कि आपका आज मन किया तो आप आज जाके गोल्ड बॉन्ड खरीद लोगे। इसके ना कुछ डेट्स मेंशन करी जाती हैं कि आप इस पर्टिकुलर पीरियड में ये चीज़ खरीद सकते हो, तो उस वजह से ये वापस ये न्यूज़ में आ गया था। अब ये स्कीम लॉन्च करी गई थी, या जो ये जो गोल्ड बॉन्ड स्कीम है बेसिकली, ये दो हज़ार पंद्रह के अंदर लॉन्च करी गई थी। और क्यों लॉन्च करी गई थी? क्योंकि जो हम इतना ज़्यादा गोल्ड पे इंपोर्ट पे फोकस करते हैं, उस वजह से इंडिया का इतना ज़्यादा फॉरेस्ट जो फॉरेक्स जो इम्पैक्ट होता है, तो कहीं ना कहीं इंडिया के इस ओवर डिपेंडेंस को ख़त्म करने के लिए ये पर्टिकुलर बॉन्ड्स को लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा।
उसके साथ ही जो लोगों की हैबिट है कि फिजिकल फॉर्म में गोल्ड को रखते हैं, उससे दूर जाके अगर हम पेपर फॉर्म में गोल्ड रखें विद सॉवरन बैकिंग, वो चीज़ यहाँ पे अकॉर्डिंगली उसकी बात यहाँ पे करी गई है, ठीक है। साथ ही साथ ये बॉन्ड्स कौन कौन परचेज कर सकता है? देखो, एक तो रेजिडेंट इंडियन एंटिटीज हो गया, जैसे आप लोग हो गए individuals, Hindu undivided family, trust, universities and charitable institutions, ये सारे के सारे इन पर्टिकुलर बॉन्ड्स को खरीद सकते हैं। उसके साथ ही अगर मैं बात करूं डिनोमिनेशन एंड टेनर की, तो टेनर जैसे मैंने आपको बताया कि ये चलेगा आठ साल के लिए, यानी कि आठ साल के बाद आप यहाँ से एग्जिट हो सकते हो। But at the same time अगर आप पाँचवें साल के बाद से भी ना, पाँचवें साल से ही अगर आप एग्जिट होना चाहो तो वो आप भी एग्जिट हो सकते हो उसके कॉरस्पॉन्डिंग भी, ठीक है ना। मतलब टेन्योर की बात करूँ तो है तो आठ साल, बट पाँचवें साल से आपको एक एग्जिट ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाएगा। और आप एक चीज़ सोच रहे होंगे कि मिनिमम कितना इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। मिनिमम है एक ग्राम। एक्चुअल में ना कि मिनिमम तो एक ही ग्राम है, जो मैक्सिमम लिमिट है ना वो वेरी करती है। वेरी कैसे होता क्या है कि अगर तो आप एक इंडिविजुअल हो, ठीक है ना, तो आप कर सकते हो मैक्सिमम चार के जी, ठीक है। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी चार के जी, और जो ट्रस्ट हो गया या फिर सिमिलर एंटिटीज हो गया वो बीस के जी तक मैक्सिमम लिमिट है। मिनिमम लिमिट कितनी है? मिनिमम एक ग्राम है, ठीक है ना। तो बहुत ही कम है एक ग्राम, मतलब आप लोग भी कर सकते हो अगर आप करना चाहो तो। मिनिमम लिमिट कितनी है? एक ग्राम। मैक्सिमम लिमिट कितनी है? इंडिविजुअल के लिए चार किलो, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली जो एच यू एफ देखा था उसके लिए भी फोर के जी, एंड ट्रस्ट और जो बाकी सिमिलर एंटिटीज हैं उनके लिए भी फोर के जी, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हो जाएंगी इसके रिगार्डिंग। बेनिफिट क्या है, ये जो आपने गोल्ड बॉन्ड खरीदा ना, वो गोल्ड बॉन्ड के बेसिस पे आप as a loan for collateral के लिए जो लो, लोन के लिए जो कोलेटरल चाहिए होता है वो भी यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ कैपिटल गेन्स टैक्स आपको नहीं देना। जो मैंने बताया था ना कि पहले जब आपने खरीदा था तो गोल्ड कितने का था, पचास हज़ार। आठ साल के बाद जब आप उसको बेच रहे हो तो मान लो उसको वैल्यू होगी एक लाख, तो ये क्या हो जाता है, ये कैपिटल गेन्स हुआ ना, उस पर्टिकुलर एसेट की वैल्यू बढ़ गई, तो इस कैपिटल गेन्स के ऊपर आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये इसका एक बेनिफिट हो गया। आठ साल का इसका टेनर है और पाँचवें साल के बाद आप इसमें एग्जिट भी हो सकते हो। इंटरेस्ट कितना मिलेगा, ढाई परसेंट। साथ ही साथ कैसे पे होगा, सेमी एनुअली, और यहाँ पे टैक्स लगेगा कितना, जो income tax act nineteen sixty के वन के हिसाब से जितना भी बोला गया होगा उसके कॉरस्पॉन्डिंग इसके रिगार्डिंग टैक्स देना पड़ेगा। BHIM U P I launched in Bhutan. देखो आपको ना भीम ऐप के बारे में आपने डेफिनेटली सुना होगा, आप में से काफ़ी लोगों ने भीम ऐप के थ्रू ट्रांजैक्शंस भी कर रखी होंगी, राइट। तो देखो हुआ क्या है, अगर मैं बात करता हूँ ना यू पी आई की, that is unified payment interface, तो यू पी आई भी आपको पता होगा, ठीक है ना। तो यू पी आई के थ्रू मतलब जो पहला कंट्री अडॉप्ट करने वाला बन गया है इंडिया का U P I standard for its Q R code, वो बना है भूटान। थोड़ा ध्यान से समझना, एक्चुअल में ना एक सिंगापुर कंट्री भी है, वो भी मतलब उसके सिंगापुर में क्या हुआ है, वो भीम यू पी आई जो है ना वो अपने मर्चेंट लोकेशंस पे ऑलरेडी एक्सेप्ट करता है, ठीक है जी। पर जो भूटान की अब हम बात कर रहे हैं ना यहाँ पे, वो भूटान की बात कर रहे हैं with regards to U P I standards for Q R code, ठीक है। तो ये फ़र्क है दोनों चीज़ों में। तो थोड़ा और जानते हैं इस डिटेल के बारे में। तो ये पेमेंट सिस्टम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, आपको पता ही है, एन पी सी आई का जो पेमेंट लिमिटेड है, ठीक है ना, N P C I National Payment Corporation of India, उसकी इंटरनेशनल आर्म के द्वारा। तो भूटान पहली कंट्री बना है जिसने U P I standards for Q R code adopt किए हैं एंड साथ ही साथ हमारे इमीडिएट नेबरहुड में, ठीक है ना, अगर हम बात करें सिर्फ और सिर्फ इमीडिएट नेबरहुड में, तब पहली कंट्री है भीम ऐप में। अगर वर्ल्ड में बात करें कि भीम ऐप के रिगार्डिंग कौन है, वो है सिंगापुर। सिंगापुर के बाद अब बारी आई है भूटान की, बट क्योंकि भूटान इमीडिएट नेबरहुड में है ना, तो इसलिए इसको इमीडिएट नेबरहुड के अंदर हम बोल सकते हैं कि ये फर्स्ट कंट्री है, राइट। ये सिंगापुर का एग्जाम्पल भी हमने समझ लिया कि सिंगापुर कैसे फर्स्ट है इन भीम U P I acceptance at merchant location. उसके साथ ही भीम भी एक इकलौती ऐसी कंट्री है जिसने रुपे कार्ड को इशू और एक्सेप्ट करता है, साथ ही साथ भीम यू पी आई को भी एक्सेप्ट कर रहा है। तो रुपे के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन भी आप सभी को पता होनी चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा इसका स्टैटिक पार्ट भी जान लेते हैं कि एग्जैक्टली भीम है क्या। तो भीम देखो, जो लोग यूज़ करते हैं उनको समझना तो काफ़ी ईजी लगेगा। भीम क्या है? Bharat interface for money. ये इंडिया का पहला, सॉरी पहला नहीं, इंडिया का डिजिटल पेमेंट ऐप है जो कि यू पी आई के थ्रू काम करता है, राइट। और मल्टीपल बैंक अकाउंट्स अगर होंगे तो आप इस सिंगल मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू उसको एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। किसके द्वारा बनाया गया था ये? ये बनाया गया था एन पी सी आई आई के द्वारा के द्वारा ही, right, National Payment Corporation of India के द्वारा ही, और इसको लॉन्च किया गया था दो हज़ार सोलह के अंदर, ठीक है। तो रियल टाइम फंड ट्रांसफर इसके अंदर होता है। आप जानते होंगे कि जैसा ही आप पैसा भेजते हो किसी को, उसी टाइम उसके पास अकॉर्डिंगली पैसे रिसीव हो जाते हैं। इसके साथ ही देखो you U P S C ने हमसे एक पी वाई क्यू के अंदर इसके फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन के ऊपर क्वेश्चन पूछ रखा है कि कितने इसके फैक्टर्स चाहिए, यानी कि ये ऑथेंटिकेट करने के लिए कि ट्रांजैक्शन किसके द्वारा करी जा रही है। तो तीन लेवल हैं। वो तीन लेवल क्या हैं? देखो, सबसे पहला आपकी डिवाइस I D और आपका मोबाइल नंबर। जो चीज़ें देखो, डिवाइस I D आपकी यूनिक है, आपका मोबाइल नंबर यूनिक है। तो जैसे ही आप ऐप इंस्टॉल करते हो ना, वो आपकी डिवाइस I D को कैप्चर कर लेता है, मोबाइल नंबर को कैप्चर कर लेता है। तो हो गया पहला ऑथेंटिकेशन, बिल्कुल। उसके साथ ही आप बैंक अकाउंट के साथ अपने आप को सिंक्रोनाइज करोगे, ठीक है, तो ये दूसरा फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन हो गया। उसके साथ ही जब पूरी की पूरी ऐप आपकी सेटअप हो जाएगी तो वो बोलेगा कि एक पिन क्रिएट करो, ठीक है ना। आपने देखा होगा कि जब आप ट्रांजैक्शन करते हो, एक पिन एंटर करते हो ना, तो पिन चाहिए लॉगिन करने के लिए, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं थ्री फैक्टर्स ऑफ ऑथेंटिकेशन। कौन कौन सी? पहले केस में आ जाता है device I D and mobile number, दूसरे में आप बैंक अकाउंट के साथ जब सिंक करते हो, एंड तीसरा जब आप पिन क्रिएट करते हो। तो ये हो गया भीम के रिगार्डिंग। उसी तरह से थोड़ा सा जान लो यू पी आई के regarding, that is unified payments interface के रिगार्डिंग। तो ये क्या है? ये रियल टाइम पेमेंट सिस्टम है।
जिसके थ्रू बेसिकली यू पी आई के थ्रू क्या करते हो आप, पैसा भेजते हो ना एक जगह से दूसरी जगह ऑन रियल टाइम बेसिस, मतलब जैसे ही आप ट्रांजैक्शन करते हो उसी टाइम वहां पे चला जाता है, ठीक है। तो यही तो होता है यू पी आई, राइट। उसी तरह से जो इसकी बॉडी है that is N P C I, National Payment Corporation of India. ये क्या है, देखो यहाँ पर भी ना यू पी एस सी ने I think दो हज़ार उन्नीस का if I am not wrong N P C I के रिगार्डिंग ना क्वेश्चन आ चुका है। तो एन पी सी आई के इनफैक्ट ना मल्टीपल इनिशिएटिव्स चलते हैं, तो आपको वो सारे इनिशिएटिव्स भी पता होने चाहिए। कुछ इनिशिएटिव्स मैं अभी डिस्कस भी करूंगा, जैसे ई रूपी हो गया, राइट, वो पिछले साल ही रिलीज किया गया था, तो वो सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखना कि एन पी सी आई फॉर्म किसके द्वारा किया गया है। देखो ये इनिशिएटिव है आर बी आई का, साथ में आई बी ए। आर बी आई तो पता ही है, Reserve Bank of India. I B A क्या है, इंटरने इंडियन बैंक्स एसोसिएशन। तो इन दोनों का मिलकर ये इनिशिएटिव है, राइट। और ये किस एक्ट के द्वारा सेटअप किया गया, under the provision of Payment and Settlement System Act दो हज़ार सात, ठीक है। और ये अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन इसको मान सकते हो for retail payment and settlement system, ठीक है। तो एक्ट का भी नाम ध्यान रखना, Payment and Settlement System Act दो हज़ार सात। साथ ही साथ ये एक not for profit company है, यानी कि जो पैसा ये कमाएगी वो वापस में री इन्वेस्ट हो जाएगा कंपनी के अंदर, ताकि और नए नए प्रोजेक्ट लेके आए पाएँ और कुछ नए इनिशिएटिव्स आएँ, ताकि जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरे बैंकिंग सिस्टम के अंदर वो अकॉर्डिंगली उसको इम्प्रूव किया जा पाए, ठीक है ना। ध्यान रखना R B I and Indian Bank Association का ये इनिशिएटिव है, ठीक है। साथ ही हमने पढ़ा था रुपए के रिगार्डिंग कि भूटान में कैसे रुपए भी एक्सेप्ट होता है, राइट। तो रुपए कार्ड भी आपने देखा होगा, ठीक है ना। तो देखो इसके रुपए के अगर आज देखा जाए तो कहाँ कहाँ एक्सेप्ट हो जाते हैं, सिंगापुर के अंदर, Bhutan, U A E, Bahrain and Saudi Arab, यहाँ सब जगह रुपए कार्ड आपका चल जाता है, ठीक है। कार्ड तो आप समझती हो, डेबिट कार्ड भी क्रेडिट कार्ड भी, तो इसकी पेमेंट्स ये इंडिया के द्वारा मतलब ये पर्टिकुलर चीज़ करी जाती है, ठीक है। तो ये समझ आ गया भीम क्या है, यू पी आई क्या है, एन पी सी आई क्या है, रुपए क्या है, यू पी आई क्या है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं ई रूपी के बारे में। अब देखो ई रूपी क्या है, यहाँ पे देखो इस इन्फोग्राफिक में आपको पता लगेगा कि ये है एक प्रीपेड ई वाउचर। सोचो देखो होता क्या है, मान लो फॉर एग्जाम्पल अब जो हमारी गवर्नमेंट है वो क्या चाहती है कि लोगों के पास ना कोई पर्टिकुलर चीज़ दी जाए। जैसे फॉर एग्जांपल इनको बोल दिया कि ए ये पर्टिकुलर ए पर्सन ए को मेडिसिन प्रोवाइड करना चाहती है गवर्नमेंट, ठीक है ना। तो एक तरीका तो ये हो सकता है कि किसी तरीके से इसके पास मेडिसिन पहुंचाई जाए, बट कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये तरीका बहुत ही इनएफिशिएंट हो जाए। तो गवर्नमेंट अब क्या करेगी, गवर्नमेंट एक ना वाउचर भेजेगी इस पर्टिकुलर पर्सन के मोबाइल नंबर पे, या तो एस एम एस चला जाएगा या किसी और तरीके से बेसिकली एक वाउचर आएगा इस पर्टिकुलर पर्सन ए के मोबाइल पे। अब ए पर्सन क्या करेगा, ये जाएगा मेडिसिन स्टोर पे, ठीक है ना। और मेडिसिन स्टोर्स पे जितना भी वाउचर होगा, मान लो सौ रुपये का, तो सौ रुपये की ये मेडिसिन इस मेडिसिन स्टोर से खरीद सकता है, ठीक है। तो ई रूपी इस तरह से एक प्रीपेड वाउचर है। उसी तरह से अगर मैं बात करूं, आप सोच रहे होंगे कि जैसे मान लो ये सौ रुपया है, तो कल को ये ए पर्सन जाके इस पर्टिकुलर चीज़ की let's say liquor shop पे भी तो जा सकता है कि सौ रुपये की लिकर दे दो। देखो नहीं, ऐसा नहीं है। इस चीज़ पे ना पूरा स्पेसिफाई किया जाएगा कि ये सौ रुपये का जो वाउचर है वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ यूज़ किया जा सकता है, सिर्फ मेडिसिन स्टोर्स के ऊपर। तो जब ये बंदा अगर लिक्विड लेने जाएगा भी ना, तो वहाँ पे वो वाउचर एप्लीकेबल ही नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से इंश्योर किया गया है कि जो भी चीज़ गवर्नमेंट जिस पर्सन को देना चाहती है और जिस पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए देना चाहती है, वो इस तरह से यहाँ पे इंश्योर किया जा पाए। उसी तरह से कल को मतलब फूड रिलेटेड कुछ देना हो या कुछ भी चीज़ मतलब प्रोवाइड करना चाहती हो गवर्नमेंट, तो ई रूपी एक प्रीपेड वाउचर की फॉर्म में अपने सिटीजन्स को वो प्रोवाइड कर सकती है। तो ये है ई रूपी। थोड़ा और एक बार ना डिटेल में जानना हो तो ये पर्सन स्पेसिफिक है। पर्सन स्पेसिफिक मतलब यहाँ बताया गया होगा कि अच्छा ये पर्टिकुलर पर्सन को मैं वाउचर भेज रहा हूँ तो वही पर्सन जाएगा। फिर पर्पस स्पेसिफिक, पर्पस स्पेसिफिक का मतलब कि बता दिया जाएगा कि अच्छा सिर्फ और सिर्फ मेडिसिन के लिए ही यूज़ होना है, तो सिर्फ वो मेडिकल शॉप पे ही वो चीज़ यूज़ करी जा सकती होगी, ठीक है। साथ ही ये एक कैशलेस है, क्योंकि सिंपली वाउचर देना है तो कैश तो कहीं एक्सचेंज ही नहीं हो रही, कॉन्टैक्टलेस इंस्ट्रूमेंट है फॉर डिजिटल पेमेंट, ठीक है। प्रीपेड नेचर है क्योंकि पहले से ही ऑलरेडी जो वाउचर है ना उसी में ही पैसा डाल दिया गया है, ठीक है। तो ये टाइमली पेमेंट हो जाएगी इससे सर्विस प्रोवाइडर को। जो मान लो जो मेडिसिन शॉप वाला बंदा है ना, उसको साथ ही साथ पेमेंट आ जाएगा, तो उसको भी ऐसा कुछ नहीं लगेगा कि पैसा आएगा या नहीं आएगा। डायरेक्टली जैसे ही उसने वाउचर को रिडीम करेगा वैसे ही पैसा उसके अकाउंट में, ठीक है जी। और इसमें कोई इंटरमीडिएटरी भी इन्वॉल्व नहीं है, और क्योंकि इंटरमीडिएटरी इन्वॉल्व नहीं है तो कहीं ना कहीं करप्शन भी इससे कॉरस्पॉन्डिंग कम होगा, ठीक है। कुछ और टेक्नोलॉजी रिलेटेड क्या है वर्किंग मैकेनिज्म अगर आप जानना हो तो क्विक रिस्पॉन्स कोड भी हो सकता है ई रूपी के अंदर, या फिर एस एम एस का भी हो सकता है, तो उससे आपका ई वाउचर आपके पास पहुंच जाएगा। तो जैसे आप गिफ्ट वाउचर है ना, उस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कभी अमेजोन पे, फ्लिपकार्ट पे या और भी कई जगह कुछ वाउचर्स रिडीम करे होंगे, ठीक है, स्विगी पे या फिर इस टाइप की चीज़ें, तो उसी तरह से आप इसको समझ सकते हो कि उसी तरह से ये अकॉर्डिंगली वर्क करता है। जान गए हो किसके द्वारा डेवलप किया गया है? N P C I, National Payment Corporation of India. तो जब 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 एन पी सी आई का नाम आएगा आपको ध्यान में आ जाना चाहिए कि एन पी सी आई किसके द्वारा डेवलप किया गया है, वो है R B I and Indian Bank Association के द्वारा। किस एक्ट के अंदर? Payment and settlement system act दो हज़ार सात, ठीक है जी। कुछ डिपार्टमेंट, कुछ और डिपार्टमेंट्स ने भी यहाँ पे इनकी अकॉर्डिंगली हेल्प करी है। इस टाइप का वाउचर सिस्टम आपको यू एस ए में, Colombia, Chile, Sweden, Hong Kong और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर मिल जाएगा, ठीक है जी। तो ये हो गया ई रूपी के बारे में, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं T plus one settlement system के बारे में। देखो आप लोगों से कुछ लोग हो सकता है जैसे शेयर्स में ट्रेड करते होंगे, ठीक है ना, कुछ और जैसे कोई ट्रेजरी बिल्स लेते होंगे या गवर्नमेंट सिक्योरिटी समथिंग, मतलब बेसिकली कोई भी शेयर्स की फॉर्म में, फ्यूचर्स भी हो सकते हैं, ठीक है, या बॉन्ड्स हो गया, इनमें अगर आप चीज़ें ट्रेड करते हो तो आपको थोड़ा बहुत चीज़ें आइडिया होंगी। बट जिनको नहीं भी आइडिया है, ऐसा ऐसा समझो कि मान लो सिंपली अगर मैं एक शेयर की बात करूँ, ठीक है, तो आप मान लो एक गए आप किसी भी वेबसाइट पे, वेबसाइट मतलब मेरा कहने का मतलब किसी ब्रोकर की वेबसाइट पे गए, चाहे ब्रोकर की ऐप हो या जो भी है, तो आपने किसी कंपनी का यहाँ से शेयर खरीदा, ठीक है, तो यहाँ पे मान लो आपने कुछ पैसे दे दिए उस शेयर को खरीदने के लिए, तो क्या वो जो शेयर होंगे वो उसी टाइम आपके अकाउंट में शो हो जाएंगे क्या? देखो होता क्या है कि भले ही वो आपके अकाउंट में शो होने लग जाएं, उसी टाइम डिस्प्ले हो जाएं, बट जो उनका एक तरीके से कह सकते हो कि ट्रांजैक्शन कंप्लीट कब हुई, ट्रांजैक्शन कंप्लीट होती है टी प्लस टू डेज के बाद। एक्चुअल में देखो समझने की कोशिश करना, जैसे ही आपने शेयर बाई किया तब उसको बोल दिया हमने T T day, T day मतलब ये ट्रांजैक्शन का, का डे है कि उस दिन आपने ट्रांजैक्शन करी। पर ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट कब होती है? जब आपके शेयर आपको प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, मतलब जब पूरा का पूरा सेटलमेंट कंप्लीट हो जाता है, ठीक है ना, तो उसको बोल देते हैं टी प्लस टू डेज। उसी तरह से एक और एग्जाम्पल सोचो, जैसे मान लो आपके पास ऑलरेडी एक शेयर था, अब आप क्या चाहते हो, इस शेयर को बेचना, तो आप इस शेयर को क्या करोगे, सेल करोगे, ठीक है ना। आपने इस शेयर को मान लो सेल किया हज़ार रुपये के लिए, तो आपका शेयर तो हो गया सेल, पर क्या आपके अकाउंट में हज़ार रुपये उसी दिन आ जाएंगे? नहीं, इसमें सेटलमेंट टाइम लगेगा और वो settlement time T plus two हो सकता है, यानी कि ट्रांजैक्शन आपने शेयर सेल किया टी डे पे, मतलब जिस दिन सेल किया उसको टी डे बोल दिया, उसके दो दिन बाद आपके अकाउंट में आपको आपके पैसे मिल जाएंगे, इसको बोलते हैं T plus two. I hope आपको ना समझ आ गया होगा कि टी का मीनिंग क्या है, ट्रांजैक्शन डे, और टी प्लस टू क्या होता है कि सेटलमेंट डे, सेटलमेंट किस दिन हो रही है। तो अभी तक करंटली देखो चल रहा था टी प्लस टू, अब क्या हुआ है, अब जो हमारा सेबी है ना, that is Security and Exchange Board of India, इसने जो स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे for example Bombay stock exchange लगा लो, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज लगा लो, इन पर्टिकुलर एक्सचेंजेस को अलाउ कर दिया है कि आप अब टू टी प्लस टू की जगह टी प्लस वन सिस्टम को अडॉप्ट कर सकते हो। यानी कि पहले जहाँ यहाँ पे ना जब दो दिन लग रहे थे पूरा सेटलमेंट कंप्लीट होने में, अब एक दिन के अंदर भी सेटलमेंट कंप्लीट हो सकता है अगर B S E N S E इस चीज़ को अलाउ कर लेते हैं तो, मतलब बेसिकली वो इस particular T plus one system को अडॉप्ट कर लेते हैं, राइट। तो थोड़ा इसी चीज़ को और समझ लेते हैं। देखो T plus one settlement system क्या है कि हमें जो सेटलमेंट है वो हमें क्लियर करने हैं कब तक, within one day of actual transaction taking place, यानी कि जब ट्रांजैक्शन हुआ उसके एक दिन के अंदर अंदर हमें जो सेटलमेंट है उसको क्लियर करना ही T plus one settlement system कहलाता है, राइट। अब समझ आ गया होगा कि इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। और करंटली कैसे होता है, करंटली होता है दो working days after transaction is done, that is T plus two. और टी प्लस टू आया कब था, ये देखो दो हज़ार दो की बात है, तो काफ़ी पुराने टाइम से ये चला आ रहा है अकॉर्डिंगली। अब क्योंकि देखो चीज़ें बदल गई हैं, इलेक्ट्रॉनिकली चीज़ें आ गई हैं, सारी चीज़ें फास्टन अप हो रही हैं, तो टी प्लस वन सिस्टम को अब अडॉप्ट किया जाएगा, यानी कि एक दिन के अंदर अंदर आपका सेटलमेंट क्लियर हो जाएगा। उसके साथ ही अगर आप सोच रहे हो कि इसके बेनिफिट्स क्या होंगे, देखो छोटा साइकिल होगा, सेटलमेंट टाइम कम होगा, तो कैपिटल रिक्वायर्ड टू कोलेटराइज जो रिस्क होगा वो कम हो जाएगा, ठीक है ना। आउटस्टैंडिंग अनसेटल्ड ट्रेड नहीं कम रहेंगे। देखो मान लो, जैसे मान लो जो ये जो दो दिन की बात हो रही है, इसमें बहुत सारे ऐसे शेयर्स होंगे जो आपने बेच दिए हैं पर अभी तक आपके पैसे नहीं आए, तो अकॉर्डिंगली बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो कम हो जाएगी अगर इसको हम दो दिन को एक दिन पे ले आएंगे। सिस्टम का रिस्क कम हो जाएगा। तो हर तरीके से आप कह सकते हो कि T plus one settlement system के काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है। यहाँ पर भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर टी प्लस टू की बात करें, अगर कोई इन्वेस्टर शेयर को सेल करता है तो उसको अकॉर्डिंगली तब पैसा मिलता है, बट अब उसको अकॉर्डिंगली पैसा जल्दी मिलने लग जाएगा, तो इन्वेस्टर भी एक तरीके से काफ़ी खुश हो जाएगा, ठीक है। तो रिगार्डिंग इस चीज़ को भी आप पढ़ सकते हो। बट जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था कि ये चीज़ कैसे वर्क करती है, मतलब you know कि दो टी प्लस टू का मीनिंग क्या है, टी प्लस वन का मीनिंग क्या है, ट्रांजैक्शन डेट कौन सी होती है, सेटलमेंट डेट क्या होती है, ये सारी चीज़ें हमने समझ ली, ठीक है जी। आगे चलते हैं एंड आगे देखो ग्लोबल सिनेरियो क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें U S depository trust and clearing corporation के द्वारा, इसने क्या देखो, इसने कुछ बेनिफिट्स बताए हैं, जैसे कि किससे कॉस्ट कम होगी, ठीक है ना, मार्केट रिस्क नहीं किया जाएगा, तो ये बहुत सारे एडवांटेजेस इस चीज़ के कॉरस्पॉन्डिंग हैं। उसके साथ ही साथ वॉलेटिलिटी भी कम होएगी, राइट। तो होना क्या चाहिए कि इंडस्ट्री पार्टिसिपेंट्स को इसको अकॉर्डिंगली इंश्योर करना चाहिए कि टी प्लस वन को जल्दी से जल्दी इंप्लीमेंट भी किया जाए, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं एन सी एल टी के बारे में। एन सी एल टी क्या है? National company law tribunal. देखो बार बार ना चीज़ें न्यूज़ में आता रहता है, जब भी हम कभी ना, जैसे फॉर एग्जांपल कभी आपने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के बारे में पढ़ा होगा, तब भी देखो न्यूज़ में आ गया था। तो अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि कुछ लोगों को अपॉइंट किया गया है एन सी एल टी के अंदर और आईटैट, आईटैट यानी कि इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल के अंदर, ठीक है जी। और देख लेते हैं इसके बारे में। देखो हुआ क्या है एक्चुअल में बैकग्राउंड कि काफ़ी सारी पोस्ट ना वेकेंट है इन ट्रिब्यूनल्स के अंदर, काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं, चाहे वो आप नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल लगा लो, ठीक है ना, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल लगा लो, ये टी डी सैट लगा लो, सैट लगा लो, ये डिफरेंट अपीलेट ट्रिब्यूनल्स हो गए या ट्रिब्यूनल्स हो गए, यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज हैं। तो जो सुप्रीम कोर्ट है ना, उसने बोला है कि सेंटर है वो इन ट्राइब्यूनल्स को इमेस्कुलेट कर रहा है। इमेस्कुलेट का मतलब होता है कि किसी को वीक बनाना, किसी को कम इफेक्टिव बनाना, ठीक है ना। किसी मान लो किसी पर्सन से उसके जो पावर्स हैं, उसकी या आइडेंटिटी है, उसको छीन लेना।
तो यानी कि ये कह रहा है सुप्रीम कोर्ट कि क्योंकि यहाँ पे जो क्वासी जुडिशियल बॉडीज़ हैं, जो यहाँ पे ट्रिब्यूनल्स की बात हो रही है कि ट्रिब्यूनल्स पे अगर आप ऑफिशियल्स को अपॉइंट नहीं कर रहे ना, तो आप कहीं ना कहीं इन ट्रिब्यूनल्स की जो रोल है, जो आइडेंटिटी उनको फेस मतलब आइडेंटिटी उनकी है, कहीं ना कहीं आप उनको उसके साथ उनको कम इफेक्टिव बना रहे हो, उनको वीक कर रहे हो, ठीक है। तो एन सी एल टी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है, राइट। I hope आपने अपने पॉलिटी में पढ़ा होगा कि जुडिशियल बॉडीज क्या होती हैं, क्वासी जुडिशियल क्या होती हैं। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मेंस में भी पूछ रखा है यू पी एस सी ने, ठीक है। और करता क्या है काम, ये देखो कुछ भी इश्यूज होते हैं ना, जो इश्यूज होते हैं कंपनी से रिगार्डिंग, उसको एजुकेट करने में हेल्प करता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं इसको बनाया कैसे गया था, इसको बना है अंडर कंपनीज एक्ट। तो ये एक्ट का भी आपको ना नाम ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे एक्ट का कुछ और नाम दे देगा तो डिफिकल्ट हो जाएगा हमें उस चीज़ को मैनेज करना। साथ ही साथ इरादी कमेटी, ठीक है ना, जस्टिस इरादी कमेटी, इनके रिकमेंडेशंस पे ये बनाई गई थी। इसके साथ ही जैसा मैं आपको बता भी रहा था आई बी सी कोड के बारे में, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, तो उनसे इंसॉल्वेंसी से भी रिलेटेड मैटर्स को देखता है, कंपनीज लॉ को भी देखता है, राइट। साथ ही साथ अपॉइंटमेंट्स कितने साल के लिए होती हैं यहाँ पे, पाँच साल के लिए या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स, ठीक है। तो एन सी एल टी के बारे में समझ आ गया। देखो इसका जैसे फॉर एग्जांपल ना अगर मैं बात करूं इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड की, तो थोड़ा आपको ना इसका पूरा प्रोसेस पता होना चाहिए कि जैसे मतलब ये ना कैसे अप्रोच करते हैं, कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स क्या होता है, रेजोल्यूशन प्लान क्या होता है, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स क्या होते हैं। तो ये सारी चीज़ें अब थोड़ा ना एन सी एल टी के अब स्टैटिक पोर्शन में आने लग गई हैं, तो उसके रिगार्डिंग आप थोड़ा सा जान लो। बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी एन सी एल टी के रिगार्डिंग वो मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस कर ली हैं। उसके साथ ही इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल की अगर बात करें तो नाम से ही क्लियर है किससे डील कर रहा है ये, इनकम टैक्स वाले मैटर से। साथ ही ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और ये ना पहली ट्रिब्यूनल है, ध्यान से पढ़ो, ये पहली ट्रिब्यूनल है जो क्रिएट हुई थी और इसी वजह से इसको मदर ट्रिब्यूनल भी बोला जाता है। नाइनटीन फोर्टी वन के अंदर देखो इसकी इस्टेब्लिशमेंट हो गई थी, तो इस वजह से इसको मदर ट्रिब्यूनल भी बोला जाता है। उसके साथ ही कुछ भी जैसे ऑर्डर्स ये पास करते हैं तो अकॉर्डिंगली उनको हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज भी किया जा सकता है, ठीक है ना। काफ़ी इंडिपेंडेंस देने की बात इसको करी गई है कि मेक श्योर कि ना कि ऐसा ना हो कि गवर्नमेंट के प्रेशर के अंदर काम करे, तो department of legal affairs under ministry of law and justice इसको फंक्शन करता है, ताकि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के रिगार्डिंग ना कोई इसका कंट्रोल ना वहाँ पे आ पाए। आगे चलते हैं, फोकस कर लेते हैं सोशल स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर। देखो स्टॉक एक्सचेंज तो आपको डेफिनेटली सभी को पता होगा, ठीक है। तो सोशल स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है, देखो सोशल स्टॉक एक्सचेंज का जैसे मान लो आप सोशल एंटरप्राइज का मीनिंग समझो पहले।
सोशल एंटरप्राइज क्या होती है? देखो कोई ऐसी कंपनी, ठीक है ना, जो किसी सोशल कॉज को मान लो एड्रेस कर रही हो, कि मान लो कि आ, कुछ ऐसे काम भी तो होते हैं जैसे फॉर एग्जांपल कि वर्ल्ड में हंगर है, मतलब या कंट्री में कह लो, वर्ल्ड में कह लो, कुछ हंगर रिलेटेड इश्यूज हैं, ठीक है ना, या फिर कुछ आ, मान लो एजुकेशन को इम्प्रूव करना है कंट्री के अंदर, ठीक है, इनइक्वालिटी है देश के अंदर, जेंडर इक्वालिटी पे फोकस करना है, ठीक है, तो इस टाइप के कुछ इश्यूज होते हैं। तो ये सारे इश्यूज के लिए यहाँ पे बहुत कम कंपनीज हैं जो इसके रिगार्डिंग काम कर रही हैं। तो जो कंपनीज इन चीज़ों में काम कर रही हैं, ये शायद एक ना इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट शायद ना हो, बट ये सोशल सेक्टर में से बहुत इंपॉर्टेंट है ना, ये चीज़ें ज़रूरी तो बहुत है। तो होता क्या है कि अक्सर ना जो सोशल एंटरप्राइजेज होती हैं ना, उनको काफ़ी बार फंड्स नहीं मिल पाते प्रॉपर। तो इनके लिए क्या किया गया है, अलग से हम ना सोशल स्टॉक एक्सचेंज की बात करी गई है, ताकि यहाँ पर ये चीज़ें लिस्ट हो पाएँ, अकॉर्डिंगली इनको कैपिटल मिलने में आसानी हो पाए। तो ये है सोशल सोशल स्टॉक एक्सचेंज का मीनिंग, राइट। तो थोड़ा इसको ना और हम एक बार ना डिटेल में जान लेते हैं। देखो अगर हम बात करें कि सोशल स्टॉक एक्सचेंज का आइडिया कब से ओरिजिनेट हुआ, ये देखो ओरिजिनेट हुआ था दो हज़ार उन्नीस और बीस के बजट में इसकी डिस्कशन हुई थी, ताकि जो सोशल एंटरप्राइज है उनकी लिस्टिंग के वॉलेंट्री वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ये लिस्ट हो पाए, ठीक है ना। तो सोशल एंटरप्राइज होती क्या है, ये non loss non dividend paying, मतलब डिविडेंड नहीं दिया जाता। ऐसा नहीं होता कि अगर कुछ प्रॉफिट हुआ है तो वो उसके लिए डिविडेंड दे देंगे, वो वापस से कंपनी में इन्वेस्ट किया जाएगा ताकि इंश्योर किया जा पाए कि आने वाले टाइम के अंदर और भी जो चैलेंजेस हैं और भी जो वर्ल्ड को बेटर बनाने के लिए, कुछ सोशल सेक्टर में इंप्रूवमेंट करने के लिए जो चीज़ें करनी हैं उसके रिगार्डिंग खर्च किया जाए, वो आ जाता है इसके अंदर, ठीक है। तो इसको देखो बोला गया था कि इसको सेबी के अंदर ही इसको बनाया जाएगा, ठीक है। और इसका एम तो आप समझ ही गए होंगे कि किस तरह से हम क्या चाहते हैं कि जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, जो किसी सोशल कॉज के लिए काम करते हैं, उनको कैपिटल मिलने में, उनको इक्विटी या डेट मिलने में दिक्कत ना हो, इसके लिए इस चीज़ की बात करी गई थी। बहुत सारी और भी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर सोशल सेक्टर एक्सचेंज जैसा कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है एंड अकॉर्डिंगली वो पर्टिकुलर कंट्रीज़ इस काम में अच्छा भी कर रही हैं। और अगर मैं बात करूं कि कौन सा पैनल था इसके रिगार्डिंग, वो था हर्ष भानवाला, राइट, ठीक है। एलिजिबिलिटी देख लो, चाहे वो फॉर प्रॉफिट हो, not for profit organisation, ये सारी भी इसके अंदर आ जाती हैं एंड uh, बाकी चीज़ें भी आप यहाँ पे अकॉर्डिंगली पढ़ सकते हो, ठीक है। तो फंड रेजिंग के बहुत सारे टाइप्स दे रखे हैं। जैसे अगर बात करूँ मैं नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की, तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में देखो इक्विटी भी है, zero coupon, zero coupon bond क्या होते हैं, जीरो कूपन बॉन्ड वो होते हैं जिनको डिस्काउंट पे इशू किया जाता है, ठीक है ना। बेसिकली कि ऐसा नहीं होता कि हर साल वहाँ पे आपको एक पर्टिकुलर कूपन या पर्टिकुलर आपको पैसा मिलता रहेगा। यहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे लिख दिया जाता है कि इतने पैसे आपको मैच्योरिटी पे मिलेंगे, तो इस वजह से क्या होता है, स्टार्टिंग में जो बॉन्ड होता है वो आपको एक डिस्काउंट पे दिया जाता है, राइट। ये स्टैटिक पार्ट का कंपोनेंट है, यूपीएससी ने इस पर ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ भी रखा है। तो not not for profit organisation, non profit organisations के लिए ये डिफरेंट मेथड्स हैं। ऑन the other hand अगर मैं बात करूं फॉर प्रॉफिट की, वहाँ पे आपको इक्विटी हो गया, डेट हो गया, डेवलपमेंट बॉन्ड हो गया, social venture funds, different different आपको मेथड्स uh, बता दिए गए हैं कि कितना कितना अकॉर्डिंगली किया जा सकता है, ठीक है। तो कुछ और फर्दर डिटेल भी है कि कितना साइज होना चाहिए, कितना फंड होना चाहिए, so on and so forth. And कुछ रिपोर्ट के द्वारा यहाँ पे एक्टिविटीज़ भी दे रखी हैं कि ये ये पर्टिकुलर एक्टिविटीज़ होनी चाहिए जो सोशल सेक्टर में आनी चाहिए, ताकि इन पर्टिकुलर सेक्टर्स को अकॉर्डिंगली लिस्ट करने में या फिर फंड रेजिंग में कोई दिक्कत ना हो। जैसे for example L G B T Q I plus A community के लिए, ठीक है ना, इनइक्वालिटी, हंगर, पॉवर्टी, तो डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे चीज़ें इस पर्टिकुलर रिपोर्ट के द्वारा बोली गई थी कि हमें ये चीज़ें करनी चाहिए, राइट। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या था, सोशल सेक्टर के रिगार्डिंग कॉन्सेप्ट। I hope आपको वो चीज़ें समझ आ गई होंगी, राइट। आगे चलते हैं, देखते हैं N S E shine bullion blockchain platform, ये क्या है। देखो एन एस ई तो आप समझते हो, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, राइट। देखो बुलियन क्या होता है, बुलियन ना बेसिकली अगर मैं अगर लेमैन टर्म में थोड़ा बात करूं तो ये एक तरीके से ना आप बोल लो कि नॉन फेरस मेटल को बोल देते हैं हम बुलियन, ठीक है ना। मतलब नॉन फेरस कोई ऐसा मेटल जिसको मतलब ना रिफाइन किया गया हो, ठीक है ना, रिफाइन करके उसको एक काफ़ी एक प्योर एलिमेंट की तरफ बनाया गया हो। जैसे फॉर एग्जांपल आप बात कर लो गोल्ड की, सिल्वर की, ठीक है ना। तो अगर बल्क मेटल में जैसे होता है ना कि आ, किसी चीज़ को प्रोड्यूस करना हो तो उसके रिगार्डिंग वो चीज़ें होती हैं वो हो जाती हैं बुलियन से रिलेटेड, ठीक है। तो ये हो गया बुलियन। अब बुलियन ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्म क्या है, देखो उसको भी थोड़ा समझते हैं। एक्चुअल में है क्या कि ये जो प्लेटफॉर्म बनाया गया है ये एक ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्म है, जो कि ब्लॉकचेन के पीछे की जो भी टेक्नोलॉजीज हैं वो यहाँ पे यूज़ करी गई हैं, ठीक है ना। किसके लिए, गोल्ड बुलियन के लिए। और ये लॉन्च किसके द्वारा किया गया है, N S E, that is National Stock Exchange के द्वारा। अब क्योंकि यहाँ पे ब्लॉकचेन की टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई है तो कहीं ना कहीं जो भी ब्लॉकचेन के एडवांटेजेस होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल डेटा की सिक्योरिटी, ठीक है, डेटा की इंटीग्रिटी, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं, ठीक है। कुछ और चीज़ें भी इसके बारे में डिटेल समझ सकते हो, बट जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि एग्जैक्टली ये है क्या, ठीक है ना, कि किस तरह से ये काम करती है, कौन सी टेक्नोलॉजी इसके ऊपर है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। बाकी तो कुछ फैक्चुअल स्टेटमेंट्स हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हो याद करने की, बट इंपॉर्टेंट चीज़ थी इसके रिगार्डिंग हमने वो चीज़ें समझ ली हैं। अब अगर आपने देखना है कि एन एस ई क्या होता है, National Stock Exchange of India, तो ये इंडिया की लार्जेस्ट फाइनेंशियल मार्केट है, ठीक है। हालांकि ये पुरानी नहीं है, देखो पुरानी तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज तो काफ़ी पुरानी है, इसका इनकॉर्पोरेशन हुआ था नाइनटीन नाइंटी टू के अंदर। इसके अंदर आपको देखो फुल्ली ऑटोमेटेड इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग मिल जाएगी, ठीक है ना। और इसका वो क्या है, इंडिकेटर क्या है, इंडिकेटर है निफ्टी फिफ्टी, ठीक है ना। निफ्टी के बारे में आपने डेफिनेटली सुना होगा, राइट। जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का क्या है, उसका सेंसेक्स हो जाता है, उसी तरह से एन एस ई का क्या है, निफ्टी फिफ्टी, ये इसका पर्टिकुलर फ्लैगशिप इंडेक्स है। फिफ्टी का मीनिंग क्या है, फिफ्टी कंपनीज। फिफ्टी कौन सी कंपनीज, वो कंपनीज जो कि fifty you know blue chip companies, जो पचास largest and most liquid securities हैं, वो जो लिस्ट हो रखी हैं, उनका क्या मूवमेंट है मार्केट के अंदर, क्या वो ऊपर जा रही हैं, नीचे आ रही हैं, तो उन पचास कंपनीज के बेसिस पे हम देखते हैं कि एन एस ई या फिर आ, मतलब निफ्टी किस डायरेक्शन में जा रहा है, उसके बेसिस पे हम एक आइडिया लगा सकते हैं कि बाकी कंपनीज किस डायरेक्शन में जा रही होंगी। ठीक है जी, तो ये हो गया एन एस ई के बारे में, और N S E Shine bullion blockchain platform भी हमने देख लिया। ठीक है, कई बार ना एक्चुअल में ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि वो आपको दे दे कि अभी recently Shine bullion blockchain platform news में था, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ध्यान रखना कि वो N S E that is National Stock Exchange के द्वारा किया गया है। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं एंड देख लेते हैं सारथी मोबाइल ऐप के बारे में। अब देखो सारथी मोबाइल ऐप, पहले तो ये समझो कि सारथी मोबाइल ऐप लेके कौन आया है। ये लेके आया गया है सेबी के द्वारा, that is Securities and Exchange Board of India के द्वारा ये पर्टिकुलर ऐप लॉन्च करी गई है। अब लॉन्च करने का मकसद क्या है, देखो एक चीज़ समझो, इंडिया में फाइनेंशियल लिटरेसी, ठीक है ना, फाइनेंशियल लिटरेसी बहुत ही कम है, मतलब बहुत ही कम लोगों को फाइनेंशियल लिटरेसी के बारे में पता होगा, राइट। तो कहीं ना कहीं सेबी की तरफ से एक इनिशिएटिव लिया गया है कि लोगों के बीच में, बेसिकली इन्वेस्टर्स के बीच में अवेयरनेस लेके आए रिगार्डिंग सिक्योरिटीज मार्केट, क्योंकि बहुत ही कम लोगों को पता होता है कि सिक्योरिटीज मार्केट एग्जैक्टली है क्या, किस तरह से काम करती हैं, क्या क्या प्रोसेस होते हैं, राइट। तो इन्वेस्टर्स के अंदर इसके रिगार्डिंग हम अवेयरनेस लाने की जब बात कर रहे हैं तो वो कर रहे हैं थ्रू सारथी मोबाइल ऐप, और ये इनिशिएटिव किसका है, सेबी का। तो चाहे वो नो your customer का प्रोसेस हो, ट्रेडिंग एंड सेटलमेंट कैसे होती है, अभी देखा ना कि पहले टी प्लस टू होता था, अब टी प्लस वन की बात करी गई है, उसी को बोलते हैं ट्रेडिंग एंड सेटलमेंट, ठीक है। साथ ही साथ म्यूचुअल फंड्स के बारे में जानकारी, मार्केट में नई क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, कुछ इन्वेस्टर के कल को ग्रीवेंसेस भी तो आ सकते हैं कि मेरे पैसे पर्टिकुलर ये थे, इस पर्टिकुलर मैंने ब्रोकर के साथ थे और वो कुछ इशू आ गया, तो वो ग्रीवांसेस भी तो सुनने हैं, तो वो ग्रीवांस का रिड्रेसल इस पर्टिकुलर ऐप के थ्रू हो जाएगा। अभी के लिए जो ऐप है सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में है, बट ओवर the time ऐसा बोला जा रहा है कि इसको लोकल लैंग्वेजेस में भी उपलब्ध करवाया जाएगा, ताकि वर्नैकुलर कंटेंट जब मिलता है तो अकॉर्डिंगली लोगों तक ज़्यादा इसकी पहुंच मिल पाए, वो ज़्यादा अवेयर हो पाए इन सारी की सारी चीज़ों के रिगार्डिंग। तो ये सारे कौन चीज़ें यहाँ पे अकॉर्डिंगली इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप में अकॉर्डिंगली चीज़ें करने की कोशिश करी गई है। उसके साथ ही अगर आप थोड़ा सेबी के बारे में भी जानना चाहते हो तो देखो हुआ क्या था, जैसे फॉर एग्जांपल आपको आ, आपने वो स्कैम सुना होगा ना, स्कैम नाइनटीन नाइंटी टू के बारे में, ठीक है ना, हर्षद मेहता वाला, अब तो काफ़ी सारी इसके रिगार्डिंग मूवीज़ भी आ गई हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में होता क्या था कि नाइनटीन नाइंटी टू से पहले ना ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं थी, ठीक है ना, स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं थी। तो स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब इसके पीछे कोई लॉ नहीं था जो सेबी को अकॉर्डिंगली करता था। तो हुआ क्या, जब अकॉर्डिंगली ये सारी चीज़ें हुई तो स्टैट्यूटरी बॉडी ना होने की वजह से इसके पावर्स भी काफ़ी कम थे। बट जब नाइनटीन नाइंटी टू का स्कैम हो जाता है तो उसके बाद कहीं ना कहीं लगा कि नहीं, हमें सेबी को एडुकेट पावर्स देने की ज़रूरत है, और उसी वजह से आप मान सकते हो कि एक तरीके से ना ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी बनाई गई थी नाइनटीन नाइंटी टू के अंदर under the provisions of SEBI act nineteen ninety two, ठीक है। और साथ ही इसका काम क्या है, काम बहुत ही सिंपल है। देखो सेबी का क्या काम है, जो भी इन्वेस्टर्स होंगे उनके इंटरेस्ट को देखना, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई पर्टिकुलर कंपनी लोगों का, इन्वेस्टर्स का जो हार्ड अर्न्ड मनी है, जो मेहनत से पैसा कमाया हुआ है, उसको उड़ा के ले जाए, ठीक है ना। इस तरह की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा रहती हैं, कुछ कंपनीज कुछ फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ करती रहती हैं, तो सेबी एक तरीके का नज़र रखती है इन चीज़ों के ऊपर थ्रू वेरियस वेज। जैसे फॉर एग्जांपल कंपनीज़ को बोला जाता है कि आप अपनी जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, जैसे आपने सुना होगा बैलेंस शीट के बारे में, ठीक है ना, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के बारे में, और और भी जो वेरियस डिस्क्लोजर्स होते हैं, तो कंपनीज को बोला जाता है कि आप ये सारी की सारी चीज़ें जो लिस्टेड कंपनीज होती हैं, ये डिफरेंट चीज़ें आप अपलोड कीजिए वेबसाइट के ऊपर, सेबी के पास अपलोड कीजिए, ताकि इंश्योर किया जा पाए कि इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है, इन्वेस्टर का इंटरेस्ट है, वो प्रोटेक्ट किया जा पाए, ठीक है। और डिफरेंट कमेटीज़ भी अपॉइंट की जाती हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज फेस कर रहे होते हैं, उनको अकॉर्डिंगली टैकल करने के लिए यहाँ पे चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है। तो ये हो गया सारथी मोबाइल ऐप के बारे में, साथ में ही हमने सेबी के बारे में भी अच्छा खासा समझ लिया। आगे चलते हैं, डिस्कस कर लेते हैं F C R A act के बारे में। एफ सी आर ए क्या है? Foreign contribution regulation act. देखो काफ़ी ना दो हज़ार बीस में तो डेफिनेटली ये काफ़ी ज़्यादा ना हॉट टॉपिक बन गया था, थोड़ा उसके बाद भी बार बार न्यूज़ में आता रहता है, पर दो हज़ार बीस में तो डेफिनेटली इसके रिगार्डिंग बहुत सारे आर्टिकल्स मुझे याद है, आपके हिंदू में हो गया, इंडियन एक्सप्रेस में हो गया, मल्टीपल आर्टिकल्स इसके रिगार्डिंग देखे गए थे, ठीक है। अभी देखो रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है ना, उसने काफ़ी सारी एन जी ओज़ के लाइसेंसेस को एक तरीके से रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर दिया है एफ सी आर ए के, ठीक है। तो थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखो अगर हम बात करें F C R A act की दो हज़ार दस वाला, तो उसमें क्या है कि इस पर्टिकुलर एक्ट के द्वारा फॉरेन फंडिंग किस तरह से आनी चाहिए, मतलब बाहर से पैसा आ रहा है उसको रेगुलेट किया गया है इस पर्टिकुलर एक्ट के द्वारा। एंड कौन सी मिनिस्ट्री है, बहुत ध्यान से देखो, यहाँ मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। काफ़ी बार हम ना यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं कि अच्छा पैसा से रिलेटेड है तो फाइनेंस होगा, नहीं, यहाँ पे कौन सी मिनिस्ट्री है, यहाँ मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। और जो इंडिविजुअल है ना, जैसे मेरे और आपके जैसे लोग, तो हम लोग बिना किसी परमिशन ऑफ होम अफेयर्स के पैसा ले सकते हैं, बट कितना, पच्चीस हज़ार तक, ठीक है ना। उसके बाद अकॉर्डिंगली डिफरेंट डिफरेंट प्रोविजंस हैं, बट ऐसा समझो कि पच्चीस हज़ार तक तो कोई लिमिट नहीं है, राइट। उसके साथ ही अगर मैं बात करूं तो जो ऑर्गेनाइजेशन होती हैं उनको हर पाँच साल में अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ता है। और किन किन सेक्टर में ये लिया जा सकता है foreign funding? Social sector, educational sector, religious sector, economic and cultural purposes के लिए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ दो हज़ार बीस की, तो इस पर्टिकुलर दो हज़ार बीस में ना अमेंडमेंट्स हुई थी, उसी वजह से ये चीज़ें न्यूज़ में आ गई थी। अब इस पर्टिकुलर अमेंडमेंट में क्या क्या चीज़ें बोली गई थी? पहली चीज़ कि जो पब्लिक सर्वेंट है, ठीक है ना, पब्लिक सर्वेंट को फॉरेन कॉन्ट्रीब फॉरेन फंडिंग अलाउड नहीं है, मतलब बेसिकली फॉरेन कंट्रीब्यूशन को पब्लिक सर्वेंट नहीं रिसीव कर सकते। साथ ही ट्रांसफ़र ऑफ फॉरेन कंट्रीब्यूशन पे भी लिमिट लगाई गई थी कि ऐसा नहीं है कि आपने एक्सेप्ट कर लिया फॉरेन कंट्रीब्यूशन, अब आगे आप किसी और को पास कर दो, बट जो आगे वाला बंदा है अगर वो ही एलिजिबल नहीं है तो आप ऐसा नहीं कर सकते। तो अगर आप सिंपली अगर मैं एक चीज़ बताऊँ ना, F C R A act के द्वारा काफ़ी स्ट्रिक्टनेस बना दी गई थी इस चीज़ के अंदर कि अब फॉरेन फंडिंग लेना काफ़ी स्ट्रिक्ट हो गया था, ठीक है। अगर आपने देखो मेंस के अंदर आप एन जी ओज़ का टॉपिक पढ़ते हो और आपने कभी पढ़ा हो कि एन जी ओज़ के क्या क्या इशूज़ हैं, तो कहीं ना कहीं ना उनको फॉरेन कंट्रीब्यूशन में भी काफ़ी इश्यूज आते हैं कि बाहर से पैसा उनको अच्छे से मिल नहीं पाता। क्यों? क्योंकि देखो कई बार ऐसा भी देखा गया है कि कुछ एन जी ओज़ ना एंटी मतलब एंटी इंडियन एक्टिविटीज़ कि मतलब कुछ बार हमारे देश के विरुद्ध भी ना कुछ एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर लेती हैं। कई जगह होता है कि वो प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज करवा दें, ठीक है ना, तो इंडिया की इकोनॉमी को काफ़ी इम्पैक्ट करता है। और ये बात मैं नहीं बोल रहा, ये इंडिया की इंटेलिजेंस ब्यूरो ने ऐसी रिपोर्ट्स निकाल रखी हैं, उसके अंदर ये चीज़ें बोल रखी हैं। तो इसी वजह से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ना काफ़ी स्ट्रिक्टनेस इस चीज़ के रिगार्डिंग ला दी गई है, ठीक है। और देख लेते हैं और क्या चीज़ें थी। आधार नंबर को मैंडेटरी कर दिया गया है, ठीक है ना, फॉर ऑल ऑफिस बीरर्स या फिर जो भी different F C R S के रिगार्डिंग फंक्शनरीज है उनके लिए। साथ ही F C R A account, ठीक है, अब ये बोला गया है कि जो आपको फॉरेन कंट्रीब्यूशन आएगा, बाहर से पैसा आएगा, वो सिर्फ एस बी आई की ब्रांच जो न्यू दिल्ली में है सिर्फ उसी में ही आ सकता है। ऐसा क्यों? देखो ऐसा इसलिए किया गया ताकि ट्रैक करना ईजी हो पाए कि टोटल पैसा आ कितना रहा है। अकॉर्डिंगली अगर वो सिंगल ब्रांच में आएगा तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को आइडेंटिफाई करना आसान हो जाएगा, ठीक है। और क्या चीज़ें हैं इसके रिगार्डिंग? साथ ही देखो foreign contribution for administrative purposes. होता क्या था कि मान लो एक लाख रुपया आया किसी चीज़ के लिए, अब क्या करते थे कुछ एन जी ओज़ या कुछ और, और ऑर्गेनाइजेशंस, वो क्या करती थी कि इसमें से पचास हज़ार रुपया तो ना एडमिनिस्ट्रेटिव के लिए लगा दिया कि लोगों को सैलरी देने में या कुछ और पर्पसेस के लिए, और जो एक्चुअल काम था, मान लो हंगर को हंगर के लिए काम करना था तो उसके लिए सिर्फ पचास हज़ार ही लगा, ठीक है ना। तो ये पचास हज़ार तो इन्होंने बहुत ही मतलब ना एक तरीके से कह लो कि लीगल, मतलब लीगल नहीं, एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस के लिए लगा दिया। तो इस वजह से क्या होता था, पैसे का पैसे का एफिशिएंट यूज़ नहीं होता था। तो इसी वजह से क्या करा गया है कि ये जो पहले ना बोला जाता था कि आप पचास परसेंट फंड एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस के लिए यूज़ कर सकते हो, अब इसको घटाकर बोल दिया गया है कि सिर्फ बीस परसेंट ही आप ऐसा कर सकते हो, बाकी का जो अस्सी परसेंट है ना वो काम में लगना चाहिए, यानी कि वो ग्राउंड पे जो भी चीज़ों के लिए आपने फंड लिया है उस पर्टिकुलर पर्सन पर्पस के लिए होना चाहिए, ठीक है। साथ ही और क्या है, surrender of certificate. Central act के अंदर बोला गया है कि कि बेसिकली अगर रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट को अकॉर्डिंगली सरेंडर करने की भी यहाँ पे परमिशन दे दी गई है। तो अगर सिंपली बोलूँ तो एफ सी आर ए के अंडर चीज़ों को जो दो हज़ार बीस के अंदर अमेंडमेंट हुई है वहाँ स्ट्रिक्टनेस को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, right friends. So with this we come to the end of this particular lecture. I hope आपको सारी की सारी न्यूज़, उनके पीछे की बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन और जो भी स्टैटिक नॉलेज थी वो समझ आई होगी, राइट। बहुत सारी चीज़ें साथ ही साथ आपने रिवाइज भी कर ली होंगी, ठीक है ना। तो इसी तरह से हम आने वाले चैप्टर्स को भी साथ साथ डिस्कस करते रहेंगे ताकि इंश्योर किया जा पाए कि आपके आने वाले प्रीलिम्स के लिए आपकी तैयारी अच्छी हो रही है, स्टैटिक एंड करंट के बीच में एक अच्छा खासा बैलेंस बनाते हुए अकॉर्डिंगली हम साथ साथ प्रिपेयर करते रहेंगे, ठीक है friends. So keep working hard, good bye and good luck.